Hello and welcome back dear students to Unacademy JEE channel. I am sameer chincholikar, your mathematics mentor, and welcome back to jee live daily 4.0 अनंत, जहां पर आज हम डिस्कस करने वाले हैं domain of function वाले टॉपिक को। बड़ा ही यहां पर इंपॉर्टेंट डिस्कशन है। आप लोगों ने कुछ बेसिक डिस्कशंस यहां पर क्लास इलेवंथ में भी किए हुए होंगे, लेकिन क्लास ट्वेल्थ की यहां पर जो आपकी क्लासेस चल रही है इसके अंदर फिर से domain को थोड़ा सा डिस्कस कर लेना ज्यादा बेहतर होगा before we move on to the topics like classification of function, composite function, periodic function. ये सारी चीजें अभी हमें रिलेशन और फंक्शंस नाम के टॉपिक में कवर करनी है। लेकिन आज हम यहाँ पे फोकस करेंगे अपने domain of function के ऊपर मेजरली। लेकिन आपको यहाँ पर एक और चीज मैं समझाने वाला हूं आज के सेशन में, which will be कि यहाँ पर रिलेशन और फंक्शन में एक्चुअली डिफरेंस क्या होता है, क्या सिमिलैरिटी होती है, क्या डिफरेंसेस होते हैं, और हम कैसे पहचानेंगे कि कोई एक चीज अगर आपको दी हुई है, कोई एक रिलेशन अगर आपको दिया हुआ है तो क्या वो फंक्शन की तरह कैटेगराइज किया जा सकता है या नहीं। जब हम ये बात समझ लेंगे तो हम उसके बाद में यहां पर फर्दर डिस्कस करेंगे कि domain of function basically हम कैसे निकालते हैं। क्वेश्चंस यहां पर जो है करके काफी मजा आएगा। आपके यहाँ के क्लास इलेवंथ के टॉपिक्स बहुत सारे यहाँ पे ब्रशअप होने वाले हैं, बहुत सारे टॉपिक्स का रिविजन होने वाला है, जैसे कि लॉगरिथमिक फंक्शन, आपका, uh, square root function, modulus function, greatest integer function, fractional part function, ये सारे ही यहां पर जो है आपके आज के डिस्कशन में आने वाले हैं। तो आपको यहां पे थोड़ा सा रिवीजन मिलने वाला है, don't worry, आपको यहां पर याद आ जाएंगी सारी चीजें। आप अगर बच्चों Unacademy JEE channel के ऊपर नए हैं तो सबसे पहले यहां पर आपने वो सब्सक्राइब बटन दबा देना चाहिए और बेल आइकन भी प्रेस करना चाहिए ताकि आपके यहां पे कोई भी सेशन मिस ना हो। इंडिया की नंबर वन टीम आपके साथ में यहां पर बच्चों कनेक्टेड रहती है, आपके साथ में रेगुलर यहां पे सेशन रहती है। और अगर आप यहां पर नए हैं तो थोड़ा सा मेरा इंट्रोडक्शन भी आपको दे देता हूं। I am from IIT Roorkee और आपको यहां पर जो सेशंस मिल रहे हैं उनके साथ साथ प्रैक्टिस के लिए हमने यहां पर अपनी बुक भी आपको यहां पर जो है बता दी है, टॉप रैंकर सीरीज आप यहां पे परचेस कर सकते हैं और उसके थ्रू भी अपनी प्रैक्टिस आगे बढ़ा सकते हैं। तो आपको यहां पर बच्चों सभी एजुकेटर्स काफी एक्सपीरियंस मिल रहे हैं। Free and quality education provide करना Unacademy JEE channel के थ्रू यही हमारा यहां पर टारगेट होता है। तो आप सारे बच्चे भी यहां पर जो है जुड़े रहें और यहां पर मेहनत करते रहें। आपको यहां पर पता होना चाहिए बच्चों की Unacademy JEE टीम के साथ में जुड़कर यहां पर बच्चों ने हंड्रेड परसेंटाइल भी निकाला हुआ है। आप भी यहां पर बिल्कुल सही मार्गदर्शन के साथ में यहां पर जो है अपनी पढ़ाई आगे बढ़ा रहे हैं jee की। सो आपको भी यहां पर जो है घबराना नहीं है, लेकिन हां मेहनत करने से नहीं डरना है। आप यहां पर मेहनत करते रहें क्योंकि यहां पर आपकी जो यहां पे jee की जर्नी है वो कैसी है, jee की जर्नी आपकी यहां पर ऐसी है जैसे कि आपको माउंट एवरेस्ट चढ़ना है, ठीक है। ये एक बहुत लंबी जर्नी है, लेकिन लंबी जर्नी की शुरुआत भी बच्चों एक सिंगल कदम से होती है। आप यहां पर अपने वो जो एक एक कदम है उनको यहां पे जो है अच्छे तरीके से लेते रहें। हम तो आपके गाइड हैं ही, हम आपको यहां पर जो है माउंटेन के टॉप तक जरूर पहुंचाएंगे, लेकिन आपको हमारे साथ साथ यहाँ पे चलना जरूर पड़ेगा, ठीक है। तो बच्चों आज का डिस्कशन यहाँ पे शुरू करते हैं। आपको यहाँ पे याद होगा कि हमने पिछले डिस्कशन में थोड़ा बहुत यहाँ पर जो है अपने रिलेशंस को समझ लिया था। इनफैक्ट थोड़ा बहुत नहीं, हमने पूरा ही यहाँ पर जो है रिलेशंस का डिस्कशन कंप्लीट कर लिया था। सारे बच्चे जो यहाँ पे अभी लाइव चैट में मौजूद हैं, जल्दी से बताएं मुझे यहाँ पे कि क्या आप सभी यहाँ पे लास्ट क्लास में थे और क्या आपने यहाँ पर अभ्यास सेशन भी अटेंड किया था। jee लाइव डेली अभ्यास बच्चों आपने अगर मिस आउट कर दिया है तो आप यहाँ पे आ, काफी सारी प्रैक्टिस यहाँ पे मिस कर रहे हैं। Don't do that. आपको यहाँ पे इस सेशन के बाद भी यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में दो अलग-अलग अभ्यास के सेशंस मिल रहे होंगे, मतलब प्रैक्टिस सेशंस मिल रहे हैं। एक हम यहाँ पे रिलेशंस के लिए करने वाले हैं, एक हम यहाँ पे domain of function के लिए करने वाले हैं, जो हम आज यहाँ पे सीखने वाले हैं। दोनों ही सेशंस को आपने बच्चों यहाँ पे एनरोल करके रखना चाहिए और टाइमली वहां पर अटेंड करके अपनी जो है प्रैक्टिस को आगे बढ़ाना चाहिए। हम यहाँ पर ऑलरेडी रिलेशंस को अच्छी तरीके से समझ चुके हैं, आप सारे बच्चे वहां पर थे, बहुत ही बढ़िया बात है। I can see a lot of yeses in the live chat, thank you very much. हाँ, हम यहाँ पर आज एज ए मशीन का भी डिस्कशन करने वाले हैं। कई सारे बच्चे शायद यहाँ पर ऑलरेडी वन डॉट ओ के कुछ कुछ सेशंस देखकर आए हैं, लेकिन आपको यहाँ पर क्वेश्चंस काफी सारे अलग मिलेंगे। यहाँ पर जो बेसिकली आप चेंजेस नोटिस करेंगे, मुझे लगता है कि आपको यहाँ पे वन डॉट ओ के कंपैरिजन में काफी कुछ नया यहाँ पे आज के लेक्चर में सीखने के लिए मिलने वाला है, ठीक है। ऑलराइट, तो हम यहाँ पे बच्चों फंक्शंस की अगर बात करें, अगर हम यहाँ पे फंक्शंस की बात करें तो पहली बात तो आपको ये समझना पड़ेगा कि फंक्शंस रिलेशन से बहुत ज्यादा अलग वैसे नहीं होता है, लेकिन ये ना कुछ एक स्पेशल काइंड ऑफ रिलेशन होता है। रिलेशंस तो बहुत सारे अलग-अलग तरीके के हो सकते हैं, है ना। हमने अपने लास्ट क्लास में सब रिलेशंस का डिस्कशन कर लिया था, लेकिन अगर उन रिलेशंस में कुछ खास बात आ जाए, कुछ स्पेशल आ जाए, ठीक है, उन रिलेशंस में अगर कुछ स्पेशल आ जाए तो हम उन रिलेशंस को ही फंक्शंस बोलना स्टार्ट कर देते हैं। मतलब हम सभी रिलेशंस को फंक्शन नहीं बोल सकते, है ना। रिलेशंस तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन उन्हीं कुछ रिलेशंस में अगर कुछ खास बात आपको यहां पर मिलती है तो उन रिलेशंस को हम यहां पे रिलेशन ना बोल के फंक्शंस बोलना भी स्टार्ट कर सकते हैं। एक सिंपल सा आइडिया मैं आपको देता हूं, जैसे कि क्वाड्रिलेटरल होता है। क्वाड्रिलेटरल मतलब क्या है, चार साइड्स के थ्रू बना हुआ एक क्लोज फिगर जो होता है उसको हम क्वाड्रिलेटरल कहते हैं, ठीक है। लेकिन अगर मैं आपको ये बोलूं कि यार आपकी जो है सारी की सारी साइड्स इक्वल हैं, है ना, और आपकी जो साइड्स हैं, है ना, कॉन्सेक्यूटिव साइड्स, उनके बीच में 90 डिग्री का एंगल है, then rather than calling it a quadrilateral we start calling it a square. हम उसको स्क्वायर बोलना स्टार्ट करते हैं क्योंकि उससे सामने वाले को एक ज्यादा बेहतर पिक्चर दिमाग में आती है। वैसे ही हम यहाँ पे जो फंक्शंस बेसिकली पढ़ने वाले हैं उन सभी फंक्शंस को आप रिलेशंस बोल सकते हो, उन सभी फंक्शंस को आप रिलेशन बोल सकते हो, लेकिन सामने वाला क्या है, ज्यादा ज्यादा बेहतर अंडरस्टैंडिंग ले पाएगा आपकी बातों की अगर आप फंक्शन बोलोगे उस चीज को, अगर वो स्पेशल प्रॉपर्टी रखता है तो। अब ये स्पेशल बात क्या है ये बेसिकली हमें आज के सेशन में समझनी है, ठीक है। तो हम यहां पर ये आपको जो है बेसिक डेफिनेशन बता रहे हैं, ध्यान से सुन लेना यहां पर सारे बच्चे की क्या यहां पे आपको फील करना होता है, फंक्शंस बेसिकली हम डिफाइन करते कैसे हैं, ठीक है।
सो फंक्शन इस तरीके से डिफाइंड है, एक बार पढ़ के देखते हैं क्या लिखा है। A function is a special case of relation, ये तो हमने देख लिया, हाँ ये कुछ ना कुछ स्पेशल टाइप का यहां पर जो है एक रिलेशन होता है, ठीक है, जहां पर every element of first set, आपने यहां पर देखा होगा कि हम जब भी रिलेशन डिफाइन करते हैं so we always define relation from set A to set B. हमने कई सारे मैपिंग, मैपिंग डायग्राम भी बनाए थे, मैपिंग डायग्राम की मदद से हमने यहां पर जो है रिलेशन को अच्छी तरीके से विजुअलाइज करना भी सीख लिया था। तो आपने यहां पर दो गोले वाला डायग्राम लास्ट लेक्चर में बहुत बार देखा हुआ है, ठीक है। तो उसके अंदर जो पहला वाला आपका सेट होता है, ठीक है, उसकी यहां पर जो है बात की जा रही है। A function is a special case of relation where every element of first set, every element of first set has one and only one output and that output belongs to the second set. अगर आपको ये देखने के लिए मिलता है किसी भी रिलेशन के अंदर, तो फिर आप उसको कैसे कैटेगराइज कर सकते हैं? आप उसको एज ए फंक्शन कैटेगराइज कर सकते हैं, जैसे कि आपको यहां पर नजर आ रहा है, ठीक है। मेरे पास में सेट ए से सेट बी तक फंक्शन, अ, जो है सॉरी रिलेशन डिफाइन करने का चांस था, है ना। मैं यहां पे रिलेशन डिफाइन करते समय, अ, कितने अलग-अलग रिलेशंस बना सकता हूं, अगर मैं आपसे पूछूं तो क्या आप मुझे बता पाओगे? आपके यहां पे नंबर ऑफ रिलेशंस कितने बन सकते हैं, क्या आप इसका आंसर दे सकते हैं? यस आई गेस दे सकते हैं, क्योंकि सबसे पहले आपको यहां पर देखना होगा कि कार्टेशियन प्रोडक्ट में कितने एलिमेंट्स होंगे, राइट। तो आपके पास में यहां पर कार्टेशियन प्रोडक्ट का डिस्कशन भी लास्ट क्लास में हो चुका है। यहां पर तीन एलिमेंट्स हैं, यहां पे दो एलिमेंट्स हैं, मतलब कार्टेशियन प्रोडक्ट जो आपको यहां पे ए क्रॉस बी बनेगा उसके अंदर छह एलिमेंट्स होंगे। और अगर आपके पास में छह एलिमेंट्स का एक सेट है तो उसके कितने सबसेट्स बनेंगे? टू रेस टू सिक्स आपके पास में यहां पे सबसेट्स बनेंगे, ठीक है। तो टू रेस टू सिक्स तो बहुत बड़ा नंबर हो गया, ठीक है। उसमें से एक पर्टिकुलर रिलेशन मैंने यहां पर आपको भी ड्रॉ करके दिखाया है, राइट। ऐसे और भी रिलेशंस यहां पे हम ड्रॉ कर सकते हैं, टू रेस टू सिक्स अलग-अलग रिलेशंस हम यहां पे ड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन ये जो भी मैंने रिलेशन यहां पे ड्रॉ करके आपको दिखाया है, इसमें खास बात आप यहां पे नोटिस करें वो क्या है। इसमें खास बात यह है कि आप अगर यहां पे फर्स्ट सेट के एलिमेंट्स को देखोगे तो वो लिंक्ड है सेकंड सेट के एलिमेंट्स के साथ में। फर्स्ट सेट के एलिमेंट्स सेकंड सेट के एलिमेंट्स के साथ में लिंक्ड है। लेकिन आपको यहां पर यह देखना है कि यार कोई भी फर्स्ट सेट का एलिमेंट दो अलग-अलग एलिमेंट्स के साथ में लिंक्ड नहीं है। ऐसा नहीं हो सकता कि वन का लिंक ए के साथ में भी आ गया और वन का लिंक बी के साथ में भी आ गया। नहीं, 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 नहीं। अगर ऐसा हो जाएगा तो हम उसको रिलेशन तो तब भी बोल पाएंगे, लेकिन फंक्शन नहीं बोल पाएंगे। अगर हमें कोई एक फंक्शन डिफाइन करना है तो फर्स्ट सेट के एलिमेंट का लिंक सेकंड सेट के एलिमेंट से होना चाहिए और केवल एक ही लिंक होना चाहिए, एक से कम भी नहीं चलेगा, एक से ज्यादा भी नहीं चलेगा, ठीक है। तो यहां पर क्या ये फंक्शन की कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है? हाँ, क्योंकि यहां पे हर एक आपका जो फर्स्ट एलिमेंट है वो सेकंड सेट के एलिमेंट्स के साथ में एक सिंगल लिंकेज बना रहा है, ठीक है। ना ही एक कम ना ही एक ज्यादा, one and only one link यहां पर आपको दिखाई देना चाहिए। ये बात थोड़ी सी और अच्छी तरीके से समझ में आएगी अगर हम यहां पे इसको एज ए क्वेश्चन फ्रेम करके आपसे पूछेंगे तो, ठीक है। तो सारे बच्चे यहां पे लाइव चैट में जो मौजूद हैं वो अगले पेज में जो क्वेश्चन है उसको अच्छी तरीके से समझना और आंसर करने की कोशिश करना। यस नो सवाल है, बहुत ही आसान है यहां पे आंसर करना। तो रेडी है सारे बच्चे यहां पे? Yes, everybody is ready to understand कि यहां पर क्या होने वाला है। ऑलराइट, Just try and answer this. एक बार फिर से आप यहां पे डेफिनेशन पढ़ लें अगर आपको चाहिए तो। A function is a special case of relation where every element in the first set has one and only one output in the second set. One and only one output in the second set. और ये रहा बच्चों आपके सामने सवाल, बड़ा ही सिंपल सवाल है। ये जो रिलेशन मैंने अभी यहां पे डिफाइन किया है, can this relation be categorized as a function? Can this relation be categorized as a function? अब आपने यहां पर बच्चों jee लाइव डेली का जो लास्ट सेशन था वो भी देख लिया है, आपने साथ ही साथ यहां पर जो है jee लाइव डेली अभ्यास सेशन भी एक अटेंड कर लिया है, राइट? सो आई थिंक यहां पर आपकी रिलेशन की अंडरस्टैंडिंग इतनी तो आ चुकी है कि आप ये चीज देख के थोड़ा कुछ समझ पा रहे होंगे कि यार ये बोलना क्या चाह रहा है, ठीक है। So let us let us try to see कि क्या यहां पर बच्चे इसका सही आंसर दे पा रहे हैं। Okay, I can see a lot of yeses in the live chat. Yes, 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 yes. I can see a few no's also, लेकिन नहीं, यहां पर I think इसका आंसर yes होना चाहिए, है ना। देखो यहां पर ध्यान से, हम एक बार अपनी डेफिनेशन फिर से समझेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन देखो दिमाग में एक बार फंडा अगर उतर जाता है ना तो क्वेश्चन कितना भी भारी आ जाए हम उसको सही करेंगे, है ना। फंडे दिमाग में लेकिन क्लियर हमेशा सबसे पहले हमने करने की कोशिश करना चाहिए। तो पहली बात तो आप ये देखो कि रिलेशन आर इसने डिफाइन किया है from set A to set B. Set A ये है, सेट बी ये है। मतलब अगर मैं यहां पे इसका मैपिंग डायग्राम बनाना स्टार्ट करूं, मैपिंग डायग्राम कंस्ट्रक्ट करना स्टार्ट करूं, तो सेट ए के एलिमेंट्स देख लें एक बार, minus one minus minus one minus two zero one two, है ना। हमने यहाँ पे सेट ए के एलिमेंट्स को लेफ्ट हैंड साइड में प्लॉट कर लिया है और सेट बी के एलिमेंट्स को हमने राइट हैंड साइड में प्लॉट कर लिया है। क्या सभी बच्चों के दिमाग में ऐसा ही कुछ मैपिंग डायग्राम बनना स्टार्ट हो चुका है? यस, 0 1 2 3 4। अब यहां पर मुझे जो यहां पे A comma B element generate करना है, A comma B element जो मुझे जनरेट करना है, उसके लिए यहां पर इसने जो कंडीशन दी है वो क्या है कि B जो होना चाहिए, मतलब यहां से जो आपको पिक करना है वो क्या है, वो A का स्क्वायर होना चाहिए, वो A वाले एलिमेंट का स्क्वायर होना चाहिए। तो A कहां से आता है? यहां से आता है। B कहां से आता है? यहां से आता है। मतलब सीधी बात क्या है, सीधी बात यह है कि माइनस टू का स्क्वायर क्या आपको दिखाई दे रहा है? अगर दे रहा है तो उसको लिंक कर दो, उसको जोड़ दो, आपकी डेफिनेशन वहां पे उसको अलाउ करेगी। आपकी डेफिनेशन क्या अलाउ करती है? Minus two which is your value of A, उसका स्क्वायर करके क्योंकि आपको फोर मिलता है तो इन दोनों का लिंक बनाना वो अलाउ कर देगा। इस तरह का एक आपको यहां पे एरो बनाते आ जाएगा। वैसे ही माइनस वन का स्क्वायर, माइनस वन का स्क्वायर वन होता है तो आप इसको लिंक कर सकते हो, राइट। उसके बाद में आपका जो जीरो का स्क्वायर है वो जीरो होता है तो आप इसको लिंक कर सकते हो। वन का स्क्वायर वन होता है तो आप इसको लिंक कर सकते हो, और टू का स्क्वायर आपका फोर होता है तो आप इसको भी लिंक कर सकते हो। जो बात आपको यहां पे डेफिनेशन में बताई गई थी क्या वो यहां पे फुलफिल हो रही है? देखो बच्चों ये रिलेशन तो पक्के से है, रिलेशन तो ये पक्के से है, इसमें आपको कोई डाउट होना ही नहीं चाहिए, बिकॉज रिलेशन की डेफिनेशन तो बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड है। कार्टेशियन प्रोडक्ट का सबसेट होना चाहिए। तो यहां पर आपके बहुत सारे एरोज लग सकते थे, उनमें से कुछ एक एरोज आपने लगा दिए, मतलब आपने यहां पे सबसेट क्रिएट डेफिनेटली किया है ऑर्डर्ड पेयर्स का, मतलब ये रिलेशन तो कहलाएगा ही, लेकिन आपकी यहां पर जो बात है फंक्शन वाली वो भी यहां पे सेटिस्फाई हो रही है, तो इसका आंसर यस आना चाहिए। आपके हर एक एलिमेंट में से क्या आपको एक एरो दिखाई दे रहा है?
ना ही एक कम ना ही एक ज्यादा। मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई एरो निकल ही नहीं रहा, एक एलिमेंट खाली बैठा हुआ है, ऐसा अगर आपको यहां पे दिखाई दे मतलब ये फिर फंक्शन नहीं कहलाएगा। और ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि एक एलिमेंट से दो एरो, तीन एरो, चार एरो निकल रहे हैं, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। मतलब क्या यहां पे अलाउड है वो भी यहां पे समझ लो। कन्वर्जिंग एरोज इसका मतलब यहां पे अलाउड है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर दो अलग-अलग आपके इनपुट्स सेम आउटपुट जनरेट करके दे रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप उसको एज ए फंक्शन कैटेगराइज कर सकते हो। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि यहां से और एक एरो निकल गया और एक डाइवर्जिंग एरो का आपका मैपिंग डायग्राम बना है, वो यहां पे फंक्शन की डेफिनेशन अलाउ नहीं करता। इसका आंसर क्या है बच्चों? इसका आंसर है यस। इसका आंसर है yes, it can be categorized as a function. एक और यहां पे छोटा सा चेंज करके आपसे सवाल पूछूंगा फिर से यहां पे लाइव चैट में, आई थिंक सारे बच्चे आंसर दे पाएंगे। Next question that I want to ask you is this. इस बार यहां पर क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें, लगभग वैसा ही दिखाई देगा आपको यहां पर, लेकिन एक छोटा सा चेंज मैंने यहां पर किया है। मैंने यहां पर देखो इतना सा ही चेंज किया है आपके साथ, राइट, इतना ही चेंज आपको दिखाई दे रहा है। यहां पर जीरो था पहले वाले क्वेश्चन में, सेकंड वाले क्वेश्चन में जीरो नहीं है, बाकी पूरा सवाल आपका एग्जैक्टली सेम है। तो क्या अब आप यहां पर मुझे बता सकते हैं can this be, this be categorized as a function? Live chat में मुझे यहां पे यस या नो में आंसर चाहिए, जल्दी से बताएं सारे बच्चे। This time around can we categorize this as a function? Can we categorize this as a function, right? अगर सेट में जीरो ना होता तो यहां पे क्रेजी क्वीन, मुझे लगता है कि आपकी यहां पर जो है बात एकदम सुन ली गई है। यहां पर मैंने एक्चुअली वही क्वेश्चन फ्रेम करके आपसे यहां पे फंडामेंटल लेवल पे बात करना चाहा है, ठीक है। तो I can see a lot of no's in the live chat. यार आपने यहां पर जो है मतलब खुश कर दिया, आपको यहां पर बातें इसका मतलब समझ में आ गई है, आपको रिलेशन से फंक्शन कैसे यहां पे हम कैटेगराइज करते हैं वो समझ में आ गया है। देखो इस केस में आपके पास में क्या चेंज हुआ है, बस यहां पे अब जीरो नहीं है, ठीक है। तो जब आप यहाँ पे बाकी डेफिनेशन सेम लगानी है आपको, इधर का स्क्वायर करके इधर वाली वैल्यू आनी चाहिए, तो माइनस टू का स्क्वायर करके फोर आएगा, कनेक्ट कर दो, राइट। सो इसको कनेक्ट कर दिया, फिर उसके बाद में माइनस वन का स्क्वायर करके वन आएगा, कनेक्ट कर दो, जीरो का स्क्वायर करके, ओहो है ही नहीं, कहां जाएगा, नहीं जा सकता, तो कुछ नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, जीरो वहां पे नहीं जा पा रहा है, राइट। वन कहां पे जाएगा, वन वन पे जा रहा है, और टू कहां पे जाएगा, टू फोर पे जा रहा है, राइट। सो इस बार आपके पास में यहां पे वो जो एक पर्टिकुलर कंडीशन थी वो डिस्टर्ब हो गई। आपके यहां पे लेफ्ट हैंड साइड का जो सेट है वहां से एक एग्जैक्टली एक एरो निकलते हुए आपको दिखाई देना चाहिए मैपिंग डायग्राम की लैंग्वेज में, लेकिन यहां पर आपका जीरो जो है वो नहीं कर पा रहा है। क्यों नहीं कर पा रहा है? क्योंकि आपने ध्यान नहीं रखा, आपने राइट हैंड साइड के सेट में जीरो दिया ही नहीं। तो आपने अभी जो यहां पे कंस्ट्रक्ट किया है, क्या ये मैपिंग डायग्राम रिलेशन कहलाएगा? हाँ, ये रिलेशन पक्के से कहलाएगा, क्योंकि रिलेशन की डेफिनेशन बड़ी सिंपल है। रिलेशन की डेफिनेशन होती है कार्टेशियन प्रोडक्ट का सबसेट बन जाए, तो सबसेट तो यहां पे कार्टेशियन प्रोडक्ट का ये बन रहा है, लेकिन आपकी फंक्शन की जो स्पेशलिटी है वो यहां पे फुलफिल नहीं हो पा रही है, इसलिए हम इसको एज ए फंक्शन कैटेगराइज नहीं करेंगे। इंपॉर्टेंट बात समझो।
आपका यहां पर जो है रिलेशन है ना एग्जैक्टली चेंज किया नहीं गया था, वहां पे भी b is equal to a square था, यहां पर भी b is equal to a square ही है, बट क्योंकि मैंने a और b सेट में चेंजेस कर दिए हैं इसीलिए एक बार मेरा आंसर यस आया और इस बार मेरा आंसर क्या आएगा, इस बार मेरा आंसर आएगा no, it can not be categorised as a function. Alright, कुछ भी छूटना नहीं चाहिए, सब कुछ यहां पर जो है आपके है ना आउटपुट्स क्रिएट करने वाले एलिमेंट्स मौजूद होना चाहिए। तो एक बात बताओ कि अगर मैं अपने ए सेट में से भी जीरो को हटा दूं, अगर मैं अपने ए सेट में से भी जीरो को हटा दूं, हटा दिया मैंने इसको, तो अब क्या ये फंक्शन कहलाएगा? क्या अब ये फंक्शन बन जाएगा? यस, अब ये एक फंक्शन डेफिनेटली बन जाएगा। ठीक है, अगर मैं यहां से टू हटा दूं तो क्या ये फंक्शन बन जाएगा? अरे इनसे फर्क नहीं पड़ रहा। आपकी जो कंडीशन है, क्या आपने नोटिस किया कि कंडीशन आपकी फर्स्ट सेट के ऊपर ही है, सेकंड सेट में आपके पास में कुछ एलिमेंट्स बच जाएं ना बचे, कुछ फर्क नहीं पड़ रहा। Second set is not that important for us, for defining a function first set is important for us. ठीक है, तो अगर मैं यहां से जीरो हटा देता हूं तो फिर ये फंक्शन की कैटेगरी में एक्चुअली लाई करने लग जाएगा। ठीक है, ऑलराइट, और एक सवाल का यहां पर आंसर देने की कोशिश करते हैं, बिल्कुल सिमिलर सी आपको यहाँ पे फील आएगी, लेकिन इस बार मैंने काफी चेंजेस किए हैं। देखो यहाँ पे पिछले पेज पे और इस पेज पे काफी सारे चेंजेस हो गए। एक तो मैंने यहाँ पर जो है a is equal to b square कर दिया है rather than b is equal to a square. ठीक है, तो नए सवाल में a is equal to b square है और मैंने सेट ए और बी की भी पोजीशंस एक्सचेंज कर दी है। ठीक है, तो आपको यहाँ पर अब देख के बताना है कि क्या इस पर्टिकुलर सिचुएशन में आपके पास में जो यहाँ पर जो रिलेशन जनरेट किया जा रहा है, रिलेशन तो ये पक्के से है, ये जो रिलेशन जनरेट किया जा रहा है क्या ये एक फंक्शन की कैटेगरी में बिलोंग कर सकता है क्या? जल्दी से यहां पे सोच के बताओ यस या नो, आपका क्या आंसर आना चाहिए। सोचिए यहां पर सारे बच्चे, यस, फंडे क्लियर हो रहे हैं सभी बच्चों के। ऑलराइट, तो इस बार आपका आंसर फिर से आएगा, आएगा नो, है ना। इस बार आपका आंसर आना चाहिए नो, इस बार आपका आंसर फिर से आना चाहिए नो, नो आंसर आना चाहिए आपका, no, we can not categorise this particular thing as a function. क्यों नहीं वो देखते हैं अब यहां पर जल्दी से। यहां पर बोला गया है कि a कॉमा बी इस रिलेशन का पार्ट होगा अगर b का स्क्वायर करके a आएगा तो, अगर b का स्क्वायर करके a आएगा तो, ठीक है, तो माइनस टू का स्क्वायर करके क्या आता है, फोर आता है, मतलब इनका लिंक पॉसिबल है, इनका लिंक पॉसिबल है क्योंकि इसका स्क्वायर करके इसके बराबर वाली वैल्यू हमें मिल रही है। ठीक है, अच्छा अगर मैं यहां पे नोटिस करूं तो माइनस वन का स्क्वायर करके मुझे क्या मिलता है, वन मिलता है, मतलब ये वाली लिंक भी पॉसिबल है। जीरो का स्क्वायर करके जीरो मिलता है, मतलब ये वाला लिंक भी पॉसिबल है। वन का स्क्वायर करके वन मिलता है तो ये वाला लिंक भी पॉसिबल है, और टू का स्क्वायर करके फोर मिलता है तो ये वाला लिंक भी पॉसिबल है। इस पर्टिकुलर मैपिंग डायग्राम में दोनों ही यहां पे गड़बड़ हो गई। हमने बोला था कि आपका किसी भी एलिमेंट के साथ में ऐसा धोखा नहीं होना चाहिए कि वहां से एरो निकला ही नहीं। यार दो एलिमेंट्स के साथ में धोखा हो गया, टू और थ्री में से एरोज निकले ही नहीं।
क्योंकि आप यहाँ पे a is equal to b square बनाने के लिए यहाँ पे क्या नहीं ले पा रहे हो, यहाँ पर आपको रूट टू अगर होता तो यहाँ पे एरो कनेक्ट हो जाता, क्योंकि इसका अंडर रूट करके रूट टू आ जाता, या फिर रूट टू का स्क्वायर करके आपके इसमें टू आ जाता, है ना। तो अगर यहाँ पे रूट टू रूट थ्री वाले एलिमेंट्स होते, अगर यहाँ पे रूट टू रूट थ्री वाले एलिमेंट्स होते तो हमारे पास में ये जो क्रिएट होता वो क्या होता, ये एक फंक्शन क्रिएट हो गया होता। लेकिन नहीं, ओ हो हो, नहीं हुआ होता, क्योंकि यहाँ पे और भी दूसरे लेवल पे प्रॉब्लम है। दूसरे लेवल पे इशू क्या है कि यार वन का जो यहाँ पे कनेक्शन है, वन का जो लिंकेजेस हैं, वो दो लिंकेजेस आ गए इसके अंदर, एक इनपुट के लिए दो आउटपुट आ गए। आप ऐसी लैंग्वेज भी यहाँ पे बोल सकते हो, ये अलाउड नहीं होता फंक्शन की केस में, ठीक है। तो क्या इतना सब बच्चों को समझ में आ गया कि ये भी आपका फंक्शन क्यों नहीं होने वाला है? यस, इज दैट राइट? बहुत बढ़िया। तो आपको यहाँ पर फंक्शन कभी भी अगर देखना है मैपिंग डायग्राम की लैंग्वेज में, तो आपके पास में लेफ्ट हैंड साइड में जितने भी एलिमेंट्स है सभी में से एग्जैक्टली एक एरो निकलते हुए आपको मिलना चाहिए। लेकिन ये तो हो गई मैपिंग डायग्राम की बात। मैपिंग डायग्राम हर बार बनाना हम प्रीफर एक्चुअली फंक्शंस के केस में नहीं करते हैं। फंक्शंस के केस में पता है हम प्रीफर क्या करते हैं? ग्राफ। फंक्शन के केस में हम ग्राफ बनाना प्रीफर करते हैं, ठीक है। सो हम यहाँ पे थोड़ा सा अपना जो है अब डिस्कशन उस डायरेक्शन में भी ले जाना चाहते हैं, ठीक है। And before we understand the discussion of graph which we will do right right after this, let us first understand the idea of domain, codomain and range using mapping diagram. Mapping diagram बच्चों यहां पर मैंने आपको यहां पर जो बना के दिया है, है ना, उसको यहां पे ध्यान, सारे बच्चे ध्यान से समझ लें। मेरे पास में सेट ए जो है और सेट बी जो है वो यहां पे ऑलरेडी डिफाइंड है, वो हम यहां पे मैपिंग डायग्राम से ऑलरेडी दिखाई दे रहे हैं। सेट ए के अंदर हमारे पास में क्या है, minus two minus one zero one two है, जैसे कि पहले भी था। और सेट बी के अंदर हमारे पास में क्या है, जैसे कि पहले भी हमारे पास में थे zero one two three four elements हमारे पास में है, ठीक है। अब यहां पर मैं एक फंक्शन बेसिकली जो है लिखना चाहता हूं, and the name of that function I am taking to be x square. मैं अपना एक्स स्क्वायर फंक्शन यहां पे डिफाइन करना चाहता हूं, and this square function is defined from set A to set B, है ना। इस तरीके से हमें यहां पर लिखना होता है f is a function which is defined from set A to set B, मतलब यहां वाले जो एलिमेंट्स है ये इनपुट की तरह काम करेंगे और यहां वाले जो एलिमेंट्स है यहां से आपको आउटपुट्स मिल पाएंगे, ठीक है। तो आपको यहां पर ये मैपिंग डायग्राम वाली ही फील आ रही है, लेकिन हम यहां पर अपनी लैंग्वेज अब यहां पर डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, कि यार ये जो लिंकेजेस हैं, ये जो लिंकेजेस हैं, ये लिंकेजेस बनाने के लिए आपने किस बेसिकली फंक्शन का इस्तेमाल किया है। तो आपने यहां पे एक्स स्क्वायर फंक्शन का इस्तेमाल किया है। जो आपके लेफ्ट हैंड साइड वाले एलिमेंट्स होते हैं, सेट ए के जो आपके एलिमेंट्स होते हैं, उनको हम एज एन इनपुट इस्तेमाल करते हैं, और यहां पे इनपुट क्या है, एक्स, ठीक है। मतलब एक्स की वैल्यू यहां से उठती है और आपकी वाई की वैल्यू यहां से उठती है। वाई आपके अल्टीमेटली आउटपुट जनरेट होते हैं अंडर दिस पर्टिकुलर function under this particular mapping, ठीक है। तो यहां पर अगर मैं नाम की बात करूं तो और भी एक नाम आपको यहां पे बुक्स में पढ़ने के लिए मिलता है, which is image and pre image, ठीक है। तो आप यहां पर ये देखो कि जैसे आप यहां पर कुछ प्रोजेक्ट कर रहे हो, है ना, आप यहां पे इस पर्टिकुलर फंक्शन की मदद से कुछ यहां पे जनरेट कर रहे हो, ठीक है। तो जो जनरेट हो रहा है वो क्या है, इमेज है। मतलब ये वाले जो हमारे एलिमेंट्स हैं ये क्या कहलाते हैं, ये बेसिकली आपके इमेज कहलाते हैं, राइट। और जो आपको पहले यहां पे इनपुट डालने को मिल रहा था उसका नाम भी आपने यहां पे समझ लेना चाहिए। इन एलिमेंट्स को हम यहां पे प्री इमेज कहते हैं, है ना। ये नाम है, हमें पता होना चाहिए क्योंकि बुक्स में या फिर क्वेश्चंस में ये नाम भी आपको देखने के लिए मिल पाएंगे। ऑलराइट, लेकिन हम यहां पे डिस्कस क्या करना चाहते हैं, हम यहां पे डिस्कस करना चाहते हैं domain, codomain and range. Domain, codomain and range. आप यहां पे बच्चों अगर अपने रिलेशन का आइडिया इस्तेमाल करो domain निकालने के लिए, तो आप यहां पर क्या लिखोगे, आप यहां पे सारे ऑर्डर्ड पेयर्स लिखोगे, राइट। रिलेशन लास्ट लेक्चर याद है सारे बच्चों को, राइट। हम यहां पे अगर इसको फंक्शन को रिलेशन बोलते तो कोई दिक्कत नहीं है ना, because every function is kind of a relation, है ना, कोई दिक्कत नहीं है, right. It is a special kind of relation. तो अगर मैं यहां पर अपने रिलेशन का आइडिया इस्तेमाल करूं तो मैं यहां पे क्या क्या ऑर्डर्ड पेयर्स क्रिएट कर रहा हूं, minus two comma four, minus one comma zero, sorry minus one comma one, zero comma zero, one comma one and two comma four, इतने चार पांच अलग अलग यहां पर मेरे पास में ऑर्डर्ड पेयर्स हैं। तो domain की जो मैं बात करता हूं रिलेशन में, उस टाइम पे हम क्या बोलते हैं कि ऑर्डर्ड पेयर्स का, ऑर्डर्ड पेयर्स का जो फर्स्ट एलिमेंट का सेट है उसको आप यहां पे इकट्ठा करके बता दो, वो आपका domain होता है। तो क्योंकि इस बार हर एक एलिमेंट पार्टिसिपेट पक्के से करेगा, because we are discussing functions, तो हर एक एलिमेंट यहां पे पार्टिसिपेट पक्के से कर रहा होगा, अदरवाइज ये फंक्शन कहलाएगा ही नहीं। तो अगर हर एक एलिमेंट यहां पे पार्टिसिपेट कर ही रहा है कुछ ना कुछ आंसर जनरेट करने में, तो यहां पे सारे ही एलिमेंट्स बेसिकली आपकी domain में काउंट हो जाते हैं। इसीलिए अगर आप एक फंक्शन डिफाइन करते हो from set A to set B, तो बिना कुछ सोचे समझे आप यहां पर ये जो सेट ए है ना, पूरा का पूरा जो ये गोला है, इसी को आप domain बोल दो, कोई टेंशन नहीं है। यही एक्चुअली आपका domain होता है। रिलेशन में लेकिन ऐसा नहीं होता। रिलेशन में क्योंकि यहां पर आपके पास में हो सकता है कि जीरो से कोई एरो निकले नहीं, जैसे हमने यहां पे एक एग्जांपल किया था जहां पे जीरो अवेलेबल ही नहीं था, तो जीरो से एरो निकलेगा ही नहीं। तो उस रिलेशन के बारे में सोचो, उस रिलेशन की domain में जीरो नहीं आएगा। लेकिन क्योंकि हम यहां पे फंक्शन की बात कर रहे हैं, तो हम जैसे ही बोल दिया फंक्शन, मतलब हर एक एलिमेंट पार्टिसिपेट करेगा, उसकी मदद से कुछ ना कुछ आंसर आपको मिल रहे होंगे, राइट। सो इसका मतलब domain तो यहां पे निकालना बड़ा आसान है अगर आपको मैपिंग डायग्राम अवेलेबल करा दिया जाए तो। आपका जो मैपिंग डायग्राम है उसमें जो आपके फर्स्ट सेट है वही आपका बेसिकली क्या कहलाता है, domain कहलाता है, ठीक है। उतर गया दिमाग में, domain हम सीधे सीधे इस चीज को बोल सकते हैं, ठीक है। और आपने यहां पे सोचा होगा कि यार ये सेकंड सेट का भी कुछ ना कुछ नाम तो होना चाहिए, तो क्योंकि ये domain है तो इसका भाई है ये, इसका नाम क्या है, सेट बी का नाम है यहां पे कोडोमेन, ठीक है। बड़ा ही आसान है, ध्यान रखना।
लेफ्ट हैंड साइड वाला जो आपका सेट है उसका नाम है domain और राइट हैंड साइड वाला जो आपका सेट है उसका नाम है कोडोमेन। लेकिन यहां पे आती है तीसरी चीज जिसको हम बोलते हैं रेंज। रेंज स्पेसिफिकली वो वैल्यूज का सेट है जहां तक आपके एरोज एक्चुअली पहुंच पा रहे हैं। तो आपके एरोज इस पर्टिकुलर सेट बी में सारे एलिमेंट्स तक पहुंच नहीं पा रहे हैं। इसीलिए जब आप यहां पे रेंज का डिस्कशन करते हो, ठीक है, आप यहां पे जब डेफिनेशन दिखाते हो फंक्शन की, तो जो ए होता है वो domain होता है, जो बी होता है वो कोडोमेन होता है, लेकिन रेंज आपको निकालनी पड़ती है, ठीक है। रेंज अगर आपसे मैं पूछूंगा तो इस केस में जहां जहां आपके एरोज जा पा रहे हैं, जो आप यहां पे आउटपुट्स एक्चुअली जनरेट कर पा रहे हो, उतने ही एलिमेंट्स का जो सेट होगा उसको हम रेंज बोलेंगे। क्या ये बात क्लियर है? जल्दी से एक थम्स अप या फिर यस हो जाए। क्या आपको ये वाली बात समझ में आ गई? क्या तीनों यहाँ पे डेफिनेशंस जो हैं वो क्लियर हो गई है? यहाँ पे ऑफिशियल जो डेफिनेशन होती है वर्ड्स में वो हमने यहाँ पे नहीं लिखी है, लेकिन आपको यहाँ पे फंडामेंटल लेवल पे मैपिंग डायग्राम की मदद से domain, range and codomain clear हो गया है। यस, हाँ, जो जहां जहां पे एरोस पहुंच पा रहे हैं, बहुत बढ़िया, जहां जहां पे एरोस आपके पहुंच पा रहे हैं उनको हम क्या कहते हैं? रेंज कहते हैं, राइट। समझ में आ गई बात सारे बच्चों को? Alright, so let us try to understand, let us try to understand the idea of graphs. आप यहां पे मतलब खुश हो जाओगे, है ना, क्योंकि अभी ग्राफ हमें बहुत डिटेल में पढ़ना है। आप लोगों ने यहाँ पे कुछ कुछ ग्राफ्स एक्चुअली क्लास इलेवन में भी पढ़े हुए हैं, है ना। मॉडुलस फंक्शन हो गया, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन हो गया, क्वाड्रेटिक को तो आपने बहुत डिटेल में पढ़ा हुआ है, ठीक है। So graph is not new to you. हम जानते हैं कि हमारे पास में अगर कोई भी एक्स और वाई में रिलेशन अगर दिया हुआ है तो हम उसको ड्रॉ कर सकते हैं, फिर भले ही वो रिलेशन कितना ही गंदा क्यों ना हो। गंदा मतलब यहाँ पे जैसे ये दोनों एग्जाम्पल तो हम बाद में लेते हैं, आपको यहाँ पे थोड़ा सा है ना कंफर्टेबल करने के लिए एक बार ये एग्जाम्पल का डिस्कशन करते हैं। X square plus y square is equal to one, क्या आप सारे बच्चे जानते हैं ये क्या है? X square plus y square is equal to one क्या है? सर्कल का इक्वेशन है। But is it a relation? Yes, it is a relation because it is relating values of x and y. X और y यहां पर मैं क्या क्या डाल सकता हूं? मैं वही x और y डाल सकता हूं जो बेसिकली स्क्वायर करके ऐड करके वन जनरेट करें। सो ये क्या हो गया? ये एक तरीके से आपका रिलेशन हो गया ना, relation between x and y. Relation between x and y बताने के लिए हर बार जो है एक तरफ x और एक तरफ y होना जरूरी नहीं होता। Relation between x and y बताने के लिए इस तरह का भी यहां पर आपके पास में एक्सप्रेशन आ सकता है। क्या हम इसको ड्रॉ करना जानते हैं? क्या हम इसको ड्रॉ करना जानते हैं? यस, हम इसको ड्रॉ करना जानते हैं। ये तो एक सर्कल आता है ना यार, मतलब हम यहां पे ग्राफ जो बना रहे हैं, इट इज नॉट दैट कि वो रिलेशन होना, सॉरी वो फंक्शन होना जरूरी है, नहीं, हम ग्राफ तो रिलेशंस का ड्रॉ करना जानते हैं।
हम ग्राफ्स रिलेशन का ड्रॉ करना जानते हैं। क्या आप यहाँ पे y square is equal to x का ग्राफ ड्रॉ करना जानते हो? ऑब्वियसली पैराबोला आपने अगर नहीं भी पढ़ा होगा ना, अगर आपको कोनिक सेक्शन यहाँ पे नहीं भी आता होगा क्लास इलेवेंथ का, तो भी आप यहाँ पे बता सकते हो हाँ इतना तो हमें आता है सर कि ये राइट ओपनिंग पैराबोला बनेगा, बनेगा ना। आपको यहाँ पर पता है कि y square is equal to x एक राइट ओपनिंग पैराबोला बनना चाहिए। जल्दी से कॉन्फिडेंस के साथ में यस बोल के बताओ in the live chat, yes everybody knows कि ये राइट ओपनिंग पैराबोला आपका बनेगा। Y square is equal to four a x, four a का वैल्यू वन कर दिया मैंने, फोर ए का वैल्यू मैंने कितना कर दिया, वन के बराबर कर दिया, ठीक है, ऑलराइट। और वैसे ही y is equal to x square, तो यार ये तो स्माइलिंग पैराबोला आपका होता ही है, है ना, तो ये तो हमको पता ही है, ये आपका अपवर्ड फेसिंग एक पैराबोला होता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे इसका मतलब ग्राफ तो बनाते आते ही हैं, जैसे आपको y is equal to mx plus c line भी बनाते आते हैं, आपको बहुत सारे हाइपरबोला बनाते आते हैं, आपको पता नहीं कितने सारे अलग-अलग ग्राफ्स बनाते ऑलरेडी आते हैं। What we want to learn in this discussion is कि क्या हम यहाँ पे ग्राफ देखकर, ग्राफ तो आपने बना ही लिया, क्या आप यहाँ पे ग्राफ देखकर ये डिस्टिंग्विश कर सकते हैं कि आप जिस रिलेशन के साथ में डील कर रहे हैं क्या वो रिलेशन फंक्शन की तरह कैटेगराइज किया जा सकता है या नहीं? फंडा समझ में आ रहा है? रिलेशन तो ऑब्वियसली नहीं है। Is this, is this a relation? Y is equal to x square. Obviously यार तुम खुद ही बोल रहे हो y is equal to x square, so you are speaking out some relation between x and y, ठीक है। वैसे ही y square is equal to x, is this a relation? Obviously it is a relation. You are saying this y square कि-, किसके बराबर होना चाहिए, x के बराबर होना चाहिए, this is how x and y should be related, ठीक है। तो ये दोनों के दोनों रिलेशन तो है, लेकिन फंक्शन कौन सा है? आप यहां पे फंक्शन टेस्ट करने के लिए ग्राफिकली अगर डील करना चाहते हो तो आप यहां पे यूज करते हैं वर्टिकल लाइन टेस्ट। अगर आप अपने ग्राफ के ऊपर कहीं पर भी एक वर्टिकल लाइन बनाओ और आप वर्टिकल लाइन को एक से ज्यादा बार कट नहीं कर पाओ तो वो फंक्शन हो जाता है, तो ये फंक्शन आपका हो जाता है, समझ रहे हो, ये आपका फंक्शन है। यस, क्यों? क्योंकि आप यहां पे अपनी वर्टिकल लाइन कहीं पर भी ले जाओ फर्क नहीं पड़ता, आपकी वर्टिकल लाइन ग्राफ को एक से ज्यादा बार कट नहीं कर पाएगी। आपकी वर्टिकल लाइन ग्राफ को एक से ज्यादा बार कट नहीं कर पा रही है, एक ही बार कट कर पा रही है, इसलिए क्या हो गया आपका, ये एक फंक्शन हो गया। लेकिन इस रिलेशन को, ग्राफ को देखो ध्यान से, आपका y square is equal to x वाला जो रिलेशन का ग्राफ है वहां पर वर्टिकल लाइन सक्सेसफुली दो पॉइंट्स पे आपके ग्राफ को कट कर पा रही है, और इसीलिए क्या ये फंक्शन होगा, क्या ये फंक्शन होगा? तो नहीं, ये आपका फंक्शन नहीं होगा। वर्टिकल लाइन टेस्ट बड़ी ही आसान है।
जैसे कि अभी मैंने एक रिलेशन बताया था x square plus y square is equal to one, जो सर्कल की इक्वेशन है। क्या सर्कल एक फंक्शन के कैटेगरी में आ सकता है? नहीं, फंक्शन एक स-, अ, जो आपका सर्कल है वो फंक्शन की कैटेगरी में नहीं आ सकता है, क्योंकि वर्टिकल लाइन वहां पे फिर से दो इंटरसेक्शन पॉइंट्स क्रिएट करेगी। लेकिन ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा क्यों हो रहा है कि हम यहां पे इसको फंक्शन नहीं बोल पा रहे हैं? तो फिर से आप यहां पर देखो कि प्रॉब्लम कहां है। प्रॉब्लम बेसिकली अगर आप यहां पे देखोगे तो आप ये नोटिस करते हो कि आप एक पर्टिकुलर एक्स वैल्यू के लिए दो अलग-अलग वाई के वैल्यू रिपोर्ट कर पा रहे हो। आप प्लस वाई भी रिपोर्ट कर पा रहे हो और आप माइनस वाई भी रिपोर्ट कर पा रहे हो। मतलब एक पॉसिबल इनपुट के लिए दो पॉसिबल आउटपुट आप यहां पे जनरेट कर पा रहे हो, which looks like a diverging arrow in case of mapping diagram. Mapping diagram के लैंग्वेज से सोचो, आपको डाइवर्जिंग एरोज वाली फील आएगी कि इनपुट तो आपका वन है, इनपुट तो आपका एक्स है, लेकिन आपके आउटपुट जो है वो इधर भी जा रहा है और इधर भी जा रहा है। So what you are creating is diverging arrow. अगर आप यहाँ पे मैपिंग डायग्राम की बात सोचो तो, और यहां पर आपके इसमें अगर वर्टिकल लाइन टेस्ट की बात सोचो तो आपको दो अलग-अलग इंटरसेक्शन पॉइंट्स दिख रहे हैं। मतलब ये आपका जो रिलेशन है ये फंक्शन की कैटेगरी में नहीं लाई करेगा। ये वाला सक्सेसफुली लाई करता है। कहने को दोनों पैराबोलास नहीं है, कहने को दोनों पैराबोलास हैं, लेकिन ये दोनों फंक्शंस नहीं। इसी की जगह अगर मैं यहां पे चेंज कर दूं, अगर मैं यहां पे अंडर रूट लेके y is equal to root x बोलूं, तो y is equal to root x will become a function, and that's why square root is a function, and that's why square root is a function. एक थर्ड एग्जांपल भी यहां पर सारे बच्चे लिख लें, ठीक है। थर्ड एग्जांपल है आपका y is equal to square root x। Square root x जो होता है उसका ग्राफ कैसे होगा बच्चों? स्क्वायर रूट आपका होगा बस इतना सा। स्क्वायर रूट आपका बेसिकली हाफ पैराबोला होता है ऊपर वाला, ठीक है। तो आपने इस बार नीचे वाला मिटा दिया, आपने यहां पे माइनस रूट एक्स बनाया ही नहीं, आपने केवल प्लस रूट एक्स बनाया। तो इस बार आपकी जो वर्टिकल लाइन है ये एक ही बार क्योंकि कट कर पाएगी, इसीलिए जो आपका स्क्वायर रूट फंक्शन है वो फंक्शन है, जो आपका स्क्वायर रूट फंक्शन है वो एक फंक्शन है, ठीक है। तो आपको यहां पे बात समझ में आई ग्राफिकली हम कैसे यहां पे चेक करेंगे। लेकिन अब यहां पर बात आती है कि यार क्वेश्चन कैसे सॉल्व हो, है ना, domain रेंज के क्वेश्चंस एक्चुअली सॉल्व कैसे होंगे, हम वो यहां पे डिस्कशन एक्चुअली देखना चाहते हैं, क्योंकि नंबर तो वहीं से मिलेंगे। अभी तक तो हमने यहां पर अपने डिस्कशन में केवल फंडे ही डिस्कस किए हैं, and that is where you can understand, uh, the function as a machine, ठीक है। अब यहां पे मशीन कैसे भी हो सकती है, मैंने यहां पर जो मशीन आपको समझाने के लिए इस्तेमाल करी है इट इज अ जूसर, है ना, क्योंकि जूसर हम यहाँ पे अपने घर में रोज देखते हैं, है ना, कोई रैंडम मशीन देखें उससे अच्छा जो मशीन हमारे घर में होती है उसी की मदद से हम यहाँ पर समझ सकते हैं कि अगर हम यहाँ पे domain रेंज का डिस्कशन करना चाह रहे हैं तो हमने यहाँ पर किस तरीके से बेसिकली विजुलाइज करना चाहिए, क्योंकि हमें यहाँ पे अब यह समझ में आ चुका है कि यार रिलेशन क्या होता है, हमें यह समझ में आ चुका है कि रिलेशन जो है फंक्शन कब कहलाता है।
लेकिन अब फंक्शन का सवाल अगर आ रहा है तो पूछा क्या जाएगा? फंक्शन का अगर सवाल आ रहा है तो सबसे बेसिक चीज जो आपसे पूछी जा सकती है वो ये है कि आप इस पर्टिकुलर फंक्शन का domain निकाल के बताओ कितना है। आप इस फंक्शन का domain निकाल के बताओ कितना है, यह सवाल पूछा जा सकता है, ठीक है। अब उसके लिए विजुअलाइजेशन मेरे ख्याल से काफी आपको हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। तो आपके पास में बेसिकली जो फंक्शन होता है वो मशीन की तरह है, मशीन की तरह है ये, ठीक है। वो अपना कुछ ना कुछ काम करने के लिए रेडी है। आप उसके अंदर इनपुट डालो, वो अपना काम करेगा और कुछ ना कुछ आउटपुट जनरेट करेगा। तो आप जो जो यहां पे इनपुट डालोगे उतने अलग-अलग वो आउटपुट यहां पे जनरेट कर पाएगा, ठीक है। और यहां पर आप ये समझो कि यार इसका domain कुछ ना कुछ है। जूसर जो है वो अपने आप में एक मशीन है, वो एक फंक्शन है जो परफॉर्म करता है, लेकिन आप उसके अंदर कोई रैंडम चीजें नहीं डाल सकते हो। उसका एक domain है। क्या है उसका domain? फ्रूट्स। आप उसके अंदर फ्रूट्स डालो ना यार। आपको अगर जूस निकालना है जूसर से तो आप उसके अंदर फ्रूट्स ही डालो, आप ज्यादा मजाक मत करो उसके साथ, ठीक है। आप यहाँ पे डायमंड्स या फिर कोई टॉय या फिर यहाँ पे लकड़ी डाल दोगे तो आपका यहाँ पे जूसर जो है वो बर्बाद हो जाएगा। वो मना ही कर देगा यार इसकी जूस में कैसे निकालूं, है ना। मैं तो जूसर हूं, मैं यहां पर जो है लकड़ी का जूस निकाल के बता सकता हूं कि आपको नहीं बता सकता। तो आपका जो फंक्शन होता है, जैसे जूसर यहां पे मना कर देगा ना कि यार ये इनपुट मुझे बिल्कुल भी मत देना, ये इनपुट मेरे को बिल्कुल भी मत देना, मैं यहां पे जो है काम नहीं करूंगा सही तरीके से, ठीक है। वैसे ही आपके जो मैथमेटिकल फंक्शंस होते हैं वो भी यहां पे कुछ इनपुट्स तो अलाउ करते हैं, लेकिन कुछ इनपुट्स वो अलाउ नहीं करते हैं। जो इनपुट्स आपको अलाउड होते हैं वो उस फंक्शन की domain कहलाते हैं। जो इनपुट्स आपको अलाउड होते हैं मतलब वैल्यूज ऑफ एक्स, यहां पर इनपुट मतलब क्या होता है, एक्स हम क्या-क्या इनपुट में डाल सकते हैं, ठीक है। तो वो सारे वैल्यूज का जो कलेक्शन है, जो सेट है या इंटरवल है, उसको हम क्या कहते हैं, domain of that particular function x, ठीक है। और आपके domain में जितने भी एलिमेंट्स पॉसिबल हैं उन सभी को आप इनपुट में डाल के जो आउटपुट एक्चुअली जनरेट कर सकते हो उसको हम यहां पे रेंज की कैटेगरी में रख सकते हैं, ठीक है। तो बड़ा ही आसान है यहां पर अपने domain और रेंज को समझना, अगर आप यहां पर ये मशीन डायग्राम अपने दिमाग में रखो तो, ठीक है। ये वाला पॉइंट अगर आपको और बेहतर तरीके से समझना है तो क्वेश्चन ही यहां पर जो है सबसे बेहतरीन तरीका है इस बात को समझने के लिए, ठीक है। तो अब हम यहां पर अपने क्वेश्चंस की तरफ बढ़ रहे हैं, तो आप लोगों ने यहां पर अपनी नोटबुक अब यहां पर जो है रेडी कर लेनी चाहिए, ठीक है। The first question that I want to solve is, क्या हो गया, हाँ okay, the first question that I want to, क्या हो गया, खराब हो गया क्या, बताओ। <laughs> हाँ आगे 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 आगे। Okay, the first question that I want to solve is this. लेकिन ये वाले सवाल के अंदर जो है काफी बड़े-बड़े यहां पर जो है लॉग वॉग वाले एक्सप्रेशंस हमें दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं लगता कि थोड़ा सा रिवीजन तो हो जाना चाहिए यहां पर हमारे स्टैंडर्ड फंक्शंस का, ठीक है। तो पीछे चलते हैं और एक बार हम यहां पर अपने स्टैंडर्ड फंक्शंस को डिस्कस करते हैं। आज तो ये काफी परेशान कर रहा है, क्या हो गया इसको। Let me just go back, let's go back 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 back. यहां से भी नहीं जा रहे, Oh my goodness, okay let's go forward. Okay <laughs> okay, so यहां पर आपको क्या दिखाई दे रहा है? आपको दिखाई दे रहा है domain of some standard functions को हम डिस्कस करना चाह रहे हैं, ठीक है। ऑलराइट, नजर ना लग जाए किसी की, काली स्क्रीन के ऊपर पढ़ा रहे हैं तब भी नजर लग रही है, बताओ, ठीक है। तो क्या आपको यहां पर याद है कि आपने क्लास ग्यारहवीं में बहुत सारे कुछ इंटरेस्टिंग फंक्शंस पढ़े हुए हैं, है ना? उनको एक बार रिकॉल कर लेते हैं, that is what I suggest. Hmm, alright, so let us recall one by one. आप यहां पर क्या जानते हैं, सबसे फेमस फंक्शन आपका जो है, जो हम इस्तेमाल करेंगे, that is square root function. Square root function जो आपका है, क्या आपको पता है कि ये कहां कहां पे अपने इनपुट्स को अलाउ करता है, कहां कहां पर ये मना कर देता है, ठीक है। Let me just write it something like this, जहां पर हम इसको टेबल की फॉर्मेट में क्रिएट कर पाएंगे। I am writing few functions over here and I am writing their domain over here, है ना। अगर हमें यहाँ पे स्टैंडर्ड फंक्शन की domain नहीं पता होगी तो हम यहाँ पे क्वेश्चंस जो पूछे जाएंगे उनको आंसर नहीं कर पाएंगे। हम यहाँ पे अपने स्टैंडर्ड फंक्शंस के बारे में नॉलेज पहले से होना चाहिए, जो आपने यहाँ पे लास्ट ईयर लिया हुआ है। अगर आपने बाय चांस बच्चों मिस कर दिया है लास्ट ईयर का डिस्कशन, तो फंक्शंस नाम का जो आपका क्लास इलेवेंथ का थ्री डॉट ओ का प्लेलिस्ट है, jee live daily 3.0 को जो आपका प्लेलिस्ट है उसको आपने जाकर डेफिनेटली देखना चाहिए। लॉग फंक्शन हो गया, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन हो गया, आपका मॉडुलस फंक्शन हो गया, इस टाइप के जितने भी इंपॉर्टेंट फंक्शंस होते हैं उन सभी को डिस्कस करके यहां तक पहुंचे हैं, ठीक है। सो आपका सबसे पहले जो यहाँ पे फंक्शन में इस्तेमाल करना चाहता हूं that is square root function. Square root बोलता है, स्क्वायर रूट बोलता है कि आप यहां पर जो मेरे को वैल्यूज दे रहे हो ना वो पॉजिटिव देना, अगर कम करनी है तो जीरो देना, लेकिन जीरो से कम देने की कोशिश बिल्कुल भी मत करना। मैं यहां पे रो दूंगा, मैं यहां पर आपको आउटपुट निकाल के नहीं दूंगा। अब यहां पर वैसे बच्चे बोलते हैं सर स्क्वायर रूट के अंदर नेगेटिव वैल्यू तो हमें पता है सर, आप माइनस वन डालोगे तो आयोटा आ जाएगा, माइनस टू डालोगे तो टू आयोटा आ जाएगा, रूट टू आयोटा आ जाएगा, सर क्या बड़ी बात है इसके अंदर, ठीक है। लेकिन नहीं, हम यहां पे जो बेसिकली फंक्शंस डिस्कस कर रहे हैं वो कैसे हैं, वो स्टैंडर्ड फंक्शंस है। वो यहां पर जो स्टैंडर्ड फंक्शंस हैं हम यहां पर अपने रियल इनपुट्स के लिए रियल आउटपुट्स एक्सपेक्ट यहां पे कर रहे होते हैं। रियल इनपुट्स के लिए रियल आउटपुट ही यहां पे हम एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं, और इसलिए यहां पर आपके स्क्वायर रूट फंक्शन में हम नेगेटिव एक्चुअली जानते हैं कि नेगेटिव इनपुट डाल के आएगा क्या, लेकिन हम यहां पे मना करते हैं क्योंकि हमें रियल आउटपुट ही चाहिए होते हैं, ठीक है। तो keep this in mind and because of that आप यहां पर क्या बोलोगे कि आपकी एक्स की जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होना चाहिए। तो जैसे अभी हम यहाँ पे जूसर के एग्जांपल में डिस्कस कर रहे थे ना बच्चों, जूसर के एग्जांपल में हम यहाँ पे क्या डिस्कस कर रहे थे कि आप यहाँ पे जूसर के अंदर कोई गलत वैल्यू मत डाल देना, फ्रूट्स डालो तब तक चलेगा। तो मतलब अंडररूट फंक्शन के लिए फ्रूट क्या है, ये फ्रूट है, ये चलेगा उसको इनपुट में। आप यहां पे ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो वैल्यू डालो, उसको चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। उसको जो मिल रहा है वो यहां पे ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होना चाहिए, ये थॉट दिमाग में रखना है। उसको जो मिल रहा है, तो ये जो स्क्वायर रूट का साइन है इसको अभी एक्स मिल रहा है, इसलिए यहां पे कंडीशन में हमने x ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो लिखा है। अगर यहां पर मैं इसको चेंज कर दूं, है ना, इसको अगर मैं यहां पे चेंज कर दूं और बोलूं कि इसको अंडररूट में ना कुछ दूसरा एक्सप्रेशन मिल रहा है एक्स का, जिसको मैं एफ एक्स बोल सकता हूं, तो मुझे यहां पर एक गारंटी करना पड़ेगा कि इसका मतलब आपका जो मिल रहा है उसको एफ एक्स है, इसलिए f x greater than और इक्वल टू जीरो होना चाहिए। This is what we have to understand.
राइट। तो हम यहाँ पर इसको क्वेश्चंस में इस्तेमाल करेंगे, लेकिन अभी और भी स्टैंडर्ड फंक्शंस को आपके साथ में यहाँ पे डिस्कस करना चाहता हूं मैं। Second standard function that we want to discuss is obviously log function, जिसको हम भरपूर इस्तेमाल करेंगे। Log of some number base में ए, है ना, इस तरीके से हमारा लॉग का कंप्लीट डेफिनेशन होता है। नंबर भी पता होना चाहिए और बेस भी पता होना चाहिए। तो आपको यहाँ पर ये जो नंबर है, this number has to be greater than zero without fail. This number, नहीं तो लॉग मना कर देगा, बोलेगा ये क्या दे दिया आपने मेरे को, ठीक है। This number n has to be greater than zero, ठीक है। अगेन द लॉजिक इज कि आपको यहाँ पे रियल आउटपुट चाहिए, अदरवाइज तो बच्चों हमने लॉग ऑफ आयोटा भी निकाला हुआ है, आपको याद है, हमने लॉग ऑफ माइनस वन भी निकाला हुआ है। कॉम्प्लेक्स नंबर का डिस्कशन आपको अगर याद है तो हमने ये सारे काम किए हुए हैं। लॉग ऑफ माइनस वन हमने निकाला है, लेकिन जस्ट बिकॉज हम निकालना जानते हैं इसका मतलब ये नहीं है कि वो नॉलेज हम यहाँ पे थोपेंगे। हम यहाँ पे जो भी फंक्शंस डिस्कस कर रहे हैं वो रियल फंक्शंस हैं, हमें यहाँ पे आउटपुट रियल चाहिए होते हैं। तो रियल आउटपुट जनरेट करने के लिए एन आपको कैसा चाहिए, ग्रेटर देन जीरो चाहिए। और आपका यहाँ पे बेस के ऊपर भी कंडीशन होता है कि वो ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, लेकिन वन के बराबर नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये दोनों फंक्शंस सबसे ज्यादा हम यहाँ पे इस्तेमाल करने वाले हैं, जिनको domain के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ी सी दिक्कत होती है, ठीक है। अ, वैसे आप यहाँ पे अगर सोचोगे तो आपके पास में और कौन से फंक्शंस हैं, अ, जिसमें थोड़ी बहुत दिक्कत होती है। अगर मैं यहां पर सोचूं तो वैसे मेरे पास में यहाँ पे एक, अ, मॉडुलस फंक्शन होता है, एक ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन होता है, एक फ्रैक्शनल पार्ट फंक्शन होता है, ठीक है। But if you think of it, उनको इनपुट कुछ भी चल जाता है, लिटरली उनको कुछ भी इनपुट चल जाता है, ठीक है। तो उनको यहां पर इसलिए मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूं अलग से या लिख नहीं रहा हूं अलग से। आप यहां पर क्या सोच सकते हो, ग्रेटेस्ट इंटीजर को कुछ भी दे दो क्या फर्क पड़ रहा है, ठीक है। फ्रैक्शनल पार्ट को कुछ भी दे दो क्या फर्क पड़ रहा है, सिग्नम फंक्शन को फॉर दैट मैटर कुछ भी दे दो क्या फर्क पड़ रहा है। वो यहां पे सभी इनपुट ले लेते हैं और अपने हिसाब से आउटपुट जनरेट करके भी हमें दे देंगे। लेकिन एक कुछ यहां पे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हमारे पास में होते हैं जो यहां पे दिक्कत देते हैं, ठीक है। साइन कॉस को तो दिक्कत बिल्कुल भी नहीं होती, लेकिन बाकी जो हमारे पास में ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हैं अगर मैं उनकी बात करूं, ठीक है, साइन कॉस की भी बात कर ही लेते हैं, अ, sine x, cos x, uh, secant x, cosecant x, tan x and we also have, uh, cot x, ठीक है। तो ये आपके कुछ स्टैंडर्ड ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस है। साइन एक्स और कॉस एक्स को तो कोई दिक्कत नहीं है। यहां पे अगर आपको इनकी domain लिखना है तो आप यहां पे लिख दोगे आर। आर मतलब क्या है, ऑल रियल वैल्यूज। इनमें आप कुछ भी रियल नंबर डालो, साइन और कॉस अपने हिसाब से यहां पे अपने आंसर क्रिएट करके आपको हमेशा ही देने के लिए रेडी होते हैं। लेकिन अगर आप यहां पे बात करना चाहते हो सीकेंट की, तो सीकेंट बुरा मान जाता है जहां पे कॉस जीरो होता है। जहां पे कॉस जीरो होता है वहां पर सीकेंट बुरा मानता है, मतलब हम यहां पे odd multiples of pi by two इसके अंदर नहीं डाल पाते हैं, ठीक है। ये हमें बेसिकली पता है, वी ऑलरेडी नो कि यहाँ पे domain का डिस्कशन क्या होता है, uh, through the discussion of trigonometry. लेकिन यहाँ पे एक बार रिवीजन चल रहा है क्लास इलेवेंथ का, है ना। हम यहाँ पे बहुत ही जल्दी अपने क्वेश्चंस को बिगिन करने वाले हैं। आपको कहां दिक्कत होती है कोसिकेंट के केस में? कोसिकेंट के केस में आपको दिक्कत होती है जहां पर साइन जीरो होने की कोशिश करता है। तो आपका साइन जीरो कहां पर होता है?
एनी मल्टीपल ऑफ पाई, चाहे ऑड मल्टीपल हो चाहे इवन मल्टीपल हो, आपका साइन जीरो हो जाएगा और इसलिए कोसेक को वहां पे दिक्कत हो जाएगी, राइट। और अगर आप यहां पे नोटिस करो तो टैन को फिर से वही दिक्कत होती है जहां पे कॉस जीरो होता है, क्योंकि टैन भी क्या है, ये साइन अपॉन कॉस है, तो अपॉन में जीरो बनने पे प्रॉब्लम होती है इसको, ठीक है। तो जहां पे सीकेंट को दिक्कत थी एग्जैक्टली वहीं पे टैन को भी दिक्कत आएगी, मतलब odd multiples of pi by two पे, ठीक है। और वैसे ही अगर आप यहां पे कॉट के बारे में सोचोगे तो ये क्या है, बेसिकली कॉस अपॉन साइन है, तो साइन जहां पे जीरो होगा वहां पे डिनोमिनेटर जीरो होने के चांसेस हैं, वो हमें यहां पे पसंद नहीं है। एग्जैक्टली वही चीज कोसेक को भी पसंद नहीं है because cosec is also one upon sine, ठीक है। तो इसकी अगर मैं domain की बात करूं तो ये कितना हो जाएगा, आर माइनस एन पाई के बराबर हो जाएगा। याद रखना काफी आसान है, इनफैक्ट आप सब बच्चों को यहां पे याद भी होगा, right. But just recall for, uh, the students जो यहां पर अभी है ना ज्यादा रिवाइज नहीं करके आए हैं आज के सेशन में, ठीक है। Alright, another other functions that, uh, will come, uh, might be, uh, might be a bit different than what we have seen earlier, तो उनको हम उसी टाइम पे डिस्कस करेंगे जब वो सवाल हमारे सामने यहां पे आएगा। So let us try to answer this question. Let's try to understand the basic idea behind solving questions of domain, ठीक है। तो पहला सवाल हम यहाँ पे जो सॉल्व करना चाह रहे हैं, आप सभी बच्चों के पास में यहाँ पे है ना स्क्रीन के ऊपर वो सवाल आ चुका है। Let us, let us all try together, है ना, कि क्या इसका आंसर बेसिकली हमने अल्टीमेटली रिपोर्ट करना चाहिए, ठीक है। रेडी है सारे बच्चे? यस, रेडी है सारे बच्चे? देखो यहां पर क्या करेंगे हम, ये बोले, अच्छा पहली बात तो यहां पर ये कि कभी भी आप यहां पे अपने आप से है ना गिवन ब्रैकेट्स को है ना ग्रेटेस्ट इंटीजर या फ्रैक्शनल पार्ट मत मानना। जब तक क्वेश्चन में बोला नहीं है तब तक आपने अपने गिवन ब्रैकेट्स को ग्रेटेस्ट इंटीजर या फिर फ्रैक्शनल पार्ट नहीं मानना चाहिए। तो ये आपके स्टैंडर्ड वाले ब्रैकेट हैं, है ना, उसने लेकिन यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट इस्तेमाल किया हुआ है, उसको अच्छा लग रहा था इसलिए उसने इस्तेमाल किया हुआ है। तो यहां पर आपको जो domain का यहां पे मेन यहां पे सॉल्व करने का तरीका है वो यहां पे समझना होगा कि मुझे यहां पे दिखाई दे रहा है एक लॉग, लॉग के अंदर मुझे कुछ ना कुछ दिखाई दे रहा है। ये जो भी है ये इनपुट है, ये इनपुट है किसके लिए, इस लॉग के लिए। ये पूरा का पूरा कैलकुलेट होके किसको मिलेगा अल्टीमेटली, ये अल्टीमेटली इस लॉग को मिलेगा। और ये लॉग क्या बोलेगा कि मेरे को आप यहां पे गलती से भी नेगेटिव वैल्यू मत पकड़ाना, जीरो भी नहीं चाहिए मेरे को। मेरे को तो क्या चाहिए, मुझे जो भी इनपुट मिल रहा है, मुझे जो भी इनपुट मिल रहा है that input has to be greater than zero, that has to be confirmed. मेरे पास में जो भी यहां पे इनपुट आ रहा है that input has to be greater than zero. इतना फंडा समझ में आया? ऑलराइट, तो मुझे यहां पे इनपुट मिल क्या रहा है, मुझे यहां पे इनपुट मिल रहा है minus of log of x बेस में थ्री इसका square plus five times of log of x base में थ्री एंड माइनस सिक्स। ये मुझे लॉग के अंदर इनपुट दिखाई दे रहा है जो हम लॉग को देना चाहेंगे आगे चल के। तो ये वैल्यू इसलिए आपको क्या करनी पड़ेगी, ग्रेटर देन जीरो करनी पड़ेगी। अब यहां पर आने के बाद में आपका जो पूरा सवाल है ये इस बात पे डिपेंड करता है, इसका सॉल्यूशन इस बात पे डिपेंड करता है कि क्या आपको यहां पर इनइक्वालिटीज अच्छी तरीके से सॉल्व करते आती है या नहीं। ऑलराइट, अरे यार आज तो मतलब सो सॉरी। <clears throat> तो देखो यहां पर क्या होगा, अभी थोड़ी देर के लिए समझने के लिए let me just take this expression to be equal to t, ठीक है। अगर मैं यहां पे टी लिखता हूं तो मुझे यहां पर क्या दिखाई देगा, मुझे दिखाई देगा minus t square plus five t minus six greater than zero. ये मुझे सॉल्व करना है। अब ये चीज मैं आसानी से सॉल्व कर सकता हूं क्योंकि ये क्वाड्रेटिक इनइक्वालिटी अब मुझे दिखाई दे रही है, लेकिन मैं यहां पे माइनस मल्टीप्लाई डेफिनेटली करना चाहूंगा। माइनस मल्टीप्लाई अगर मैं करता हूं तो होगा क्या, याद करो, याद करो, इनइक्वालिटीज हमने यहाँ पे ग्यारहवीं क्लास में बहुत अमेजिंग तरीके से पढ़ी हुई है। साइन ऑफ इनइक्वालिटी आपकी चेंज होगी, साइन ऑफ इनइक्वालिटी आपकी यहाँ पे चेंज होने वाली है, ठीक है। ऑलराइट, अभी अगर मैं यहाँ पे, अभी अगर मैं यहाँ पे इसको फैक्टराइज करता हूं तो मुझे यहां पर क्या दिखाई देगा, मुझे यहां पर अपना वेवी कर्व मेथड का एक्सप्रेशन बेसिकली दिखाई देने वाला है। अगर मैं यहां पे वेवी कर्व मेथड अप्लाई करना चाहता हूं, ठीक है, तो यहां पे टू, यहां पे थ्री, प्लस माइनस प्लस, मैं यहां पे सिलेक्ट क्या करना चाहूंगा, मैं यहां पे सिलेक्ट करना चाहूंगा नेगेटिव वाला expression, because this has to be less than zero. तो लेस देन जीरो कहां पर आया बच्चों, लेस देन जीरो आपका यहां पे आया है दो और तीन के बीच में, but I will not be including the end points two and three, क्योंकि यहां पर इक्वालिटी का साइन नहीं है। ये सारे फंडे हमने कब पढ़े हैं, ये सारे फंडे इनइक्वालिटीज के हमने सॉल्व किए हैं बेटा और सीखे हैं इन क्लास इलेवेंथ। फंक्शंस नाम की क्लास इलेवेंथ की जो प्लेलिस्ट है उसको आपने जाके देखना चाहिए अगर आपको यहां पे कहीं भी किसी भी क्वेश्चन में छोटी सी भी प्रॉब्लम आ रही है तो, ठीक है, आपकी वो प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी, इसलिए यहां पर मैं आपको ये गाइडेंस दे रहा हूं। ऑलराइट, हाँ, तो आगे यहां पर देखो कि यार ये जो आया है ये क्या है, ये तो आपके टी का रिस्ट्रिक्शन है कि टी आपका कहां से कहां तक होना चाहिए, टी आपका दो से लेके तीन के बीच में होना चाहिए। लेकिन टी क्या था, टी तो ये लॉग वाला एक्सप्रेशन था ना, हमें तो एक्स तक जाना है, तो एक्स का वैल्यू अब यहां पर कितना निकल कर आएगा। इस तरह के इनइक्वालिटीज को सॉल्व करने का तरीका वैसा ही होता है जैसे हम इक्वालिटीज को सॉल्व करते हैं, कुछ खास डिफरेंस नहीं है। यहां पर आप अगर एक्स के ऊपर कमेंट करना चाहते हो सो थ्री की पावर थ्री हम बनाएंगे और यहां पे थ्री की पावर टू हम बनाएंगे। जो बेसिकली लॉग का बेस है वो अब यहां पे राइट हैंड साइड में बेस की तरह काम करता है। ये वाला बेस अभी भी बेस ही है, ये वाला नंबर पावर में चला गया, ये वाला बेस अभी भी बेस ही है, ये वाला नंबर पावर में चला गया, ठीक है। तो आपने अल्टीमेटली यहां पर जो है लॉग इनइक्वालिटी सॉल्व करी है।
अगर आपको इस सवाल के सॉल्यूशन में दिक्कत आ रही है then what you are facing trouble with is log inequality. Log inequality is something that we have studied in our 11th class. ठीक है, तो ये आपका बेसिकली आंसर बनना चाहिए कि यहाँ से लेके यहाँ तक आप अगर इसके अंदर x डालोगे तो आपको यहाँ पर ये जो बाहर वाला लॉग है वो कैलकुलेट करके कुछ ना कुछ सही आंसर निकाल के दे देगा। लेकिन आपने यहाँ पर एक बात और नोटिस करनी चाहिए कि इस क्वेश्चन में तो इनिशियली भी लॉग था, ये भी तो एक लॉग है, ये वाला भी तो लॉग यहाँ पे दिक्कत दे सकता है, ये वाला लॉग भी तो यहाँ पे दिक्कत दे सकता है। हाँ, आइडियली आपने यहाँ पर इसकी मदद से भी एक इनइक्वालिटी एडिशनली जनरेट करनी चाहिए थी। We started from here, we should have started from the inner log. और ये जो इनर लॉग है उसको हमने यहाँ पर बोलना चाहिए था कि ये आपको कैसा चाहिए, ये आपको यहाँ पर जो है, अ, एक सही वैल्यू निकालने वाला लॉग चाहिए। ठीक है, तो एक्चुअली आपके उसमें यहाँ पे एक इनइक्वालिटी और आनी चाहिए थी कि लॉग एक्स बेस में 3 has to be great, uh, sorry log x base में 3, क्योंकि यहाँ पर आपके इसमें एक एक्सप्रेशन है, इसीलिए x has to be, इसीलिए x has to be, क्योंकि अभी तो domain पता है ना हमें, x has to be greater than 0। लेकिन आप यहाँ पे देखो कि आपको ये लिखने से फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि आपका जो आंसर आया है वो ऑटोमेटिकली ग्रेटर देन 0 ही आया है। 9 से लेकर 27 तक आपको यहाँ पर जो आंसर्स मिल रहे हैं वो ग्रेटर देन 0 ही वैल्यूज हैं। इसलिए इस क्वेश्चन में ये जो एडिशनल हमने डिस्कशन किया उसका रिक्वायरमेंट नहीं था, बट करना चाहिए था क्या? हाँ, करना चाहिए था। ठीक है, जहाँ जहाँ पे इश्यूज आपको लगते हैं कि क्रॉप अप हो सकते हैं, जहाँ जहाँ पे इश्यूज हो सकते हैं, जहाँ पे अपने फंक्शंस मना कर सकते हैं इनपुट्स को कि नहीं ये नहीं लूँगा मैं इनपुट, उन सभी चीजों को हमने डिस्कस करना चाहिए लॉग के क्वेश्चंस को सॉल्व करते समय। ठीक है, तो हमने पहला ही सवाल यहाँ पर लॉग वाला लिया है, आपके यहाँ पर जो है लास्ट ईयर की यादें ताजा हो गई हैं। एक सवाल और करते हैं बच्चों, यहाँ पर domain का सवाल है, लेकिन यहाँ पर अंडर रूट के साथ साथ अब यहाँ पे मॉडुलस फंक्शन भी इन्वॉल्व है। domain के क्वेश्चंस करने में आपके क्लास 11 के सारे ही यहाँ पर जो है फंडे और फंक्शंस रिवाइज हो जाते हैं, इनमें ये अच्छी बात होती है। ठीक है, देखो यहाँ पर ध्यान से, find the domain of this particular function f x. अगर ये बोला जाता है तो मैं यहाँ पे जानता हूँ कि यहाँ पे मेन प्रॉब्लम किसको हो सकती है। मॉडुलस फंक्शन के अंदर तो आप कुछ भी डालो, मॉडुलस फंक्शन जो है उसका बेसिकली जो है मॉड लेके आपको आंसर निकाल के दे देता है। ठीक है, लेकिन स्क्वायर रूट फंक्शन के नखरे हैं, स्क्वायर रूट फंक्शन के अपने खुद के नखरे हैं, उन नखरों को हमें यहाँ पे झेलना पड़ता है। ठीक है, तो स्क्वायर रूट फंक्शन क्योंकि यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है तो मैं ये बोल रहा हूँ कि यार स्क्वायर रूट फंक्शन को क्या इनपुट मिल रहा है, स्क्वायर रूट फंक्शन के लिए इनपुट क्या है। अच्छा, स्क्वायर रूट फंक्शन के लिए 1 minus mod x upon 2 minus mod x एक इनपुट है।
और क्योंकि ये स्क्वायर रूट फंक्शन का इनपुट है तो हमें ये गारंटी करना पड़ेगा, हमें यहाँ पे वही x यहाँ डालने चाहिए जिनके लिए आपको आंसर ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो मिले। ये मुझे कैसे पता चला? क्योंकि मैंने अभी यहाँ पे स्टैंडर्ड फंक्शंस जब आपके साथ में डिस्कस किए थे तो मैंने आपको बताया था स्क्वायर रूट फंक्शन के लिए यहाँ पर जो है बेसिकली कौन से वैल्यूज एक्सेप्टेबल होते हैं। तो स्क्वायर रूट फंक्शन के लिए ये वैल्यूज कैसे होने चाहिए? अगर वो वाकई स्क्वायर रूट फंक्शन के लिए इनपुट की तरह काम करना चाहते हैं तो उन्होंने ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होना चाहिए, ठीक है। ऑलराइट, तो हम यहाँ पे इसको सॉल्व कैसे करेंगे? अब यहाँ पर आती है बात की आपको मॉडुलस इनइक्वालिटी सॉल्व करते आते कि नहीं आती, ठीक है। And it is very easy, don't worry, है ना, आपको सिखाने के लिए ही हम यहाँ पर हैं। हम यहाँ पर करेंगे क्या, है ना, हम यहाँ पर बेसिकली अपने केसेस क्रिएट करेंगे, नॉट लेट, हम यहाँ पर बेसिकली अपने केसेस क्रिएट करेंगे। Case one that I want to create is this कि आपका x greater than और इक्वल टू जीरो है। हम इस केस के लिए बेसिकली अपना यहाँ पे सॉल्यूशन निकालना चाहेंगे। अगर x आपका ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होगा तो मॉड x क्या होगा, x के बराबर होगा। For x greater than or equal to zero, mod x is equal to x, and that is the reason कि आपको अब यहाँ पे सवाल काफी अच्छा दिखाई देगा क्योंकि आपने मॉड का प्रॉब्लम रिजॉल्व कर दिया। अब आपके पास में यहाँ पर स्टैंडर्ड वेवी कर्व वाला क्वेश्चन बन चुका है। हम ऐसा करते हैं, ऊपर नीचे माइनस मल्टीप्लाई करते हैं, ऊपर नीचे माइनस मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी में कोई बदलाव नहीं आएगा, है ना। एक सिंगल माइनस मल्टीप्लाई कर रहे होते तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी में बदलाव आ रहा होता, लेकिन अभी तो हम यहाँ पे एलएचएस में ही जो है दो माइनस मल्टीप्लाई करके खुश हैं, ऊपर और नीचे। तो यहाँ पर वेवी कर्व मेथड आपको यहाँ पे जो अप्लाई करनी है, इसके अंदर वन एंड टू आपके क्रिटिकल पॉइंट्स आए हैं। अगर मैं यहाँ पर देखूं तो यार टू तो मैंने बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए अपने आंसर में क्योंकि वो डिनोमिनेटर को जीरो करता है, लेकिन वन मैंने अपने आंसर में लेना चाहिए क्योंकि न्यूमरेटर जीरो करेंगे तो इक्वल टू जीरो भी यहाँ पर मुझे अलाउड है। अगर मैं प्लस माइनस प्लस लगाता हूं तो मुझे यहाँ पे अब रेंज पता चलता है अपने आंसर का, विच इज दो से बड़ा या फिर वन से छोटा। लेकिन हमने अभी यहां पर ये केस कंसिडर इसलिए किया है कि हम यहां पे कोई गलती ना कर बैठे। आप यहां पर जो कैलकुलेशन कर रहे हो that is just for x greater than और equal to zero, it is only for x greater than और इक्वल टू जीरो। इसलिए ये जो आपकी कंडीशन है ये यहां पे इंकॉर्पोरेट करना जरूरी है। यहां पे कहीं आपका जीरो आएगा और हमारे आंसर्स यहां पे उससे बड़े ही होने चाहिए, right? So what answers should we pick ultimately? Ultimately we should pick this and this region. What are these regions? इनको आप यहां पे अच्छे तरीके से लिखो तो आपको यहां पे x की वैल्यू मिलती है जीरो से लेके वन यूनियन टू से लेके इंफिनिटी। ये हमने अपने पहले केस का सही तरीके से आंसर जनरेट करके लिख लिया है। अब हम यहां पर ऐसे ही अपने सेकंड केस को भी डिस्कस करना चाहते हैं और आपको यहां पर समझ में आ ही चुका होगा कि सेकंड केस हम कैसे यहां पे जनरेट करेंगे, है ना। हम यहां पर क्या बोलेंगे कि अच्छा ठीक है, केस टू के अंदर हम लेना चाहते हैं क्या, केस टू के अंदर हम लेना चाहते हैं x लेस देन जीरो।
अगर x लेस देन जीरो होता है तो मॉडुलस के साथ में क्या होता है, मॉडुलस आपका माइनस एक्स जैसा क्रिएट होता है। तो आप यहाँ पे वन माइनस माइनस एक्स जब लिखोगे तो ये कितना हो जाएगा, वन प्लस एक्स। नीचे आप यहाँ पे टू माइनस माइनस एक्स लिखोगे तो कितना हो जाएगा, टू प्लस एक्स। क्या चाहिए, ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो चाहिए। मतलब आप यहाँ पे basically x plus one upon x plus two greater than और इक्वल टू जीरो सॉल्व कर रहे हो, कुछ नहीं किया है, बस आगे पीछे करा कर दिया है इसको, है ना, वो देख के काफी अच्छा लगता है इसलिए बस। और अगर आप यहाँ पे अब अपना वेवी कर्व मेथड की मदद से आगे बढ़ना चाहते हो, वेवी कर्व मेथड बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है। Again I am telling you the same thing, आपको लग रहा होगा कि इतने बार क्यों बोला, स्पेशली वो बच्चे जो ऑलरेडी पढ़ चुके हैं उनको लग रहा होगा सर कितने बार बोल दिया, लेकिन जो बच्चे नहीं पढ़े हैं, है ना, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जानना कि यार फंक्शंस एक पूरी की पूरी प्लेलिस्ट आपकी क्लास इलेवेंथ की है जो आपने पहले देखी हुई होना चाहिए, ठीक है। सो अगर आपने बाय चांस मिस कर दिया है तो उसको जाके डेफिनेटली देखें। मैं यहाँ पे फिर से अगर प्लस माइनस प्लस लगाने के पहले ये देखूँ कि कौन सा इंक्लूड बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, माइनस टू तो डिनोमिनेटर को जीरो करता है, मेरे आंसर में बिल्कुल नहीं आना चाहिए। माइनस वन लेकिन अगर मेरे आंसर में आता है तो आई शुड एक्सेप्ट इट, ठीक है। ऑलराइट, अगर मैं यहाँ पे ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो सॉल्व करना चाहता हूं तो प्लस माइनस प्लस की मदद से यहां पर मैं प्लस वाले रीजन को इंक्लूड करना चाहूंगा। लेकिन फिर मुझे याद आएगा कि यार केस क्या बोला था, केस बोल रहा था कि आप तो यहाँ पे डिस्कशन केवल कौन सा करना चाहते हो, you only want to discuss for the values of x which are less than zero, तभी तो ये सब कुछ सॉल्व करते आया हमें, तो इस बात को भूलना नहीं है, ये है ना सबसे बड़ा कंडीशन जो है उसको भूलना नहीं है। तो आपको यहाँ पे जो कॉमन रीजन मिला, इंटरसेक्शन मिला, वो कौन सा मिला, एक तो ये छोटा वाला और एक ये बड़ा वाला, ठीक है। तो इस बार आपका यहाँ पर जो आंसर क्रिएट होगा वो कैसा है, x belongs to minus infinity से लेके minus two union minus one से लेके जीरो। तो आपके पास में यहाँ पे अब दोनों ही केसेस के आंसर आ चुके हैं, इतना ही आपके यहाँ पे क्वेश्चन है। अब आप यहाँ पर जो है इनको जोड़कर, क्योंकि या तो ऐसा हो सकता है या फिर वैसा हो सकता है, अब इनको जोड़कर अपने यहाँ पे फाइनल आंसर जनरेट करके बता सकते हैं। तो आपको यहाँ पर केस वन से आंसर क्या मिला है उसमें यहाँ पर मैं लिख लेता हूं पहले। यहां से आपके इसमें है जीरो से लेके वन यूनियन टू से लेके इंफिनिटी, और उसके बाद में आपके पास में है क्या, x belongs to, x belongs to कहां पर गए हम, माइनस इंफिनिटी से लेके माइनस इंफिनिटी से लेके माइनस टू यूनियन, आगे कितना है हमारे पास, माइनस वन से लेके जीरो। क्या हम यहाँ पे इन दोनों को जोड़ सकते हैं? माइनस वन से लेके जीरो और जीरो से लेके वन को जोड़ के मैं यहां पर क्या लिख सकता हूं, अगर मैं इनका यूनियन लेना चाहता हूं, इनको मिक्स करके अपना फाइनल आंसर रिपोर्ट करना चाहता हूं, तो इनको मिक्स करके फाइनल आंसर क्या बनेगा, x belongs to minus one से लेके वन, इन दोनों को मैंने जोड़ दिया, ठीक है। ये अलग से एक इंटरवल है, ये अलग से एक इंटरवल है, तो इनको मैं जोड़ नहीं सकता हूं, तो इनको हम अलग अलग ही रहने देते हैं, और यही आपका यहाँ पे फाइनल आंसर हो जाएगा, माइनस इंफिनिटी से माइनस टू यूनियन टू से लेके इंफिनिटी, ठीक है। आप अगर चाहते हैं तो इस चीज को लेफ्ट हैंड साइड में भी लिख सकते हैं, थोड़ा ज्यादा सुंदर दिखाई देगा। माइनस इंफिनिटी से माइनस टू, माइनस वन से वन एंड टू से infinity, this is the answer of domain of this particular function. इस फंक्शन का ये domain है, इसी इसी रेंज में लाई करने वाले आपको इनपुट्स डालने चाहिए। अगर आप इससे बाहर कोई भी इनपुट अगर सोचोगे तो आपके पास में यहाँ पर दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि अंडर रूट के अंदर फिर आपको यहाँ पे नेगेटिव आंसर्स मिलना स्टार्ट हो जाएँगे, ठीक है। But there is a very standard flow of solving these questions of domain. क्या आपको ये वाली बात समझ में आई कि यहाँ पे domain के क्वेश्चन सॉल्व करने का एक स्टैंडर्ड तरीका क्या है? कि यार आप यहाँ पर ये देख लो कि यार कहाँ पे दिक्कत है, वो दिक्कत ना हो इसलिए हम कोई एक इनइक्वालिटी जनरेट कर लेते हैं, ठीक है। इसको दिक्कत है अगर नेगेटिव हो जाएगा तो हम यहाँ पे बोलते हैं कि अच्छा फिर इसको ना हम इसका मतलब पॉजिटिव रखना चाहते हैं, तो इसको ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो लिख के सॉल्व ही कर दिए। सॉल्व करके जो एक्स आए हम बोलते हैं कि वही वाले एक्स डालना, क्योंकि ये वो एक्स है जिसके लिए ये कंडीशन सॉल्व होके आई है, ये कंडीशन सॉल्व होके ये वाले एक्स आए हैं, मतलब इनके बाहर कभी भी जाएँगे तो ये वाली कंडीशन मैच नहीं होगी, ये वाली कंडीशन मैच नहीं होगी तो अंडर रूट बुरा मान जाएगा, ठीक है। सो domain के क्वेश्चंस की यहाँ पर बच्चों जो पैटर्न है वो तो बहुत ही फिक्स्ड है, लेकिन प्रैक्टिस डेफिनेटली आपको यहाँ पे चाहिए होगी domain के क्वेश्चंस की, और इसीलिए jee लाइव डेली अभ्यास आपका यहाँ पे शेड्यूल्ड है, ठीक है। कहाँ पर शेड्यूल्ड है, आप यहाँ पे अगर लिंक देखेंगे तो जे एल डी अभ्यास, jee लाइव डेली अभ्यास, ठीक है, जो आपके प्रैक्टिस सेशन है वो आपका ऑलरेडी शेड्यूल्ड है। कहाँ पर है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिखाई दे रहा है, ठीक है। वहाँ पे आप सभी बच्चों ने क्या करना है, एनरोल करना है। एनरोल करते समय अगर आप बच्चों यहाँ पे नए हैं, आपने अभी तक अगर लॉगिन नहीं क्रिएट किया है तो आपको यहाँ पर एक सिंपल सा काम करना है, ऐप आपको यहाँ पे डाउनलोड करके उसके अंदर एक लॉगिन क्रिएट करना होगा। मतलब क्या है, फोन नंबर की मदद से आप यहाँ पे डायरेक्टली लॉगिन क्रिएट कर सकते हैं। और हो सकता है कि आपको यहाँ पे ये जो क्लास है वो अनलॉक करने के लिए, अनलॉक करने के लिए कोई कोड डालना पड़े तो वहाँ पर आप यहाँ पर समीर लाइव डाल सकते हैं। यस, क्योंकि आप मेरी क्लास यहाँ पे देखने के लिए जा रहे हैं तो ये कोड डाल के आप अपनी जो क्लास है jee लाइव डेली अभ्यास उसको अनलॉक कर सकते हैं। और आपको यहाँ पर, अ, जो भी सवाल एक्स्ट्रा मैं यहाँ पे अभी होमवर्क में दे रहा हूँ उनके डिस्कशंस भी वहाँ पर हम कंप्लीट करेंगे। आपने यहाँ पर जो है पिछला jee लाइव डेली अभ्यास अगर देखा होगा तो वहाँ पर हमने होमवर्क क्वेश्चन डिस्कस किए थे, और अब मैंने आपको उस क्लास में और भी होमवर्क क्वेश्चंस दिए थे सॉल्व करने के लिए, जिनका डिस्कशन हम यहाँ पे अपने रिलेशंस, टाइप्स ऑफ रिलेशंस का जो पार्ट टू है वहाँ पे हम करने वाले हैं, ठीक है। तो आपको आज के डिस्कशन में एक्चुअली दो अलग-अलग अभ्यास के सेशंस मिल रहे हैं, ठीक है। एक टाइप्स ऑफ रिलेशंस के लिए है और एक domain के डिस्कशन के लिए है, ठीक है। दोनों को ही एनरोल करो, जुड़ जाओ यहाँ पर साथ में, क्योंकि बच्चों प्रैक्टिस, अ, अपने अनअकैडमी ऐप के ऊपर जो चल रही है उसमें ज्यादा फायदा होता है। वहाँ पर हम बच्चों के साथ में ज्यादा बेहतर तरीके से कनेक्ट कर पाते हैं, उनकी जो प्रॉब्लम्स है उनको सही तरीके से समझ पाते हैं और उनको रेक्टिफाई भी कर पाते हैं, ठीक है। So again I am giving you a lot of homework questions in this particular session again, जिनको हम अपने अभ्यास सेशन में फर्दर डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन, यहाँ पे ये ग्रेटेस्ट इंटीजर है, मैंने लिखा नहीं है लेकिन मैं यहाँ पे इसको मेंशन कर देता हूँ, because जैसे मैंने आपको बोला कि हमने अपने आप से नहीं मान लेना चाहिए जब तक क्वेश्चन में दिया हुआ ना हो। तो इस क्वेश्चन में दिया हुआ नहीं था, लेकिन मैंने यहाँ पे अलग से मेंशन कर दिया है। तो आपको इसको सॉल्व करना है और अपने जो आंसर्स हैं उनको अपने अभ्यास सेशन में आके एक बार चेक करना है कि क्या आपने सही किया या गलत किया। अगर नहीं आता है सॉल्व करते तो आपके साथ में यहाँ पे सॉल्यूशंस हम डिस्कस डेफिनेटली करेंगे, ठीक है। So this becomes your homework question number 1, this becomes your homework question number 2, homework question number 3, homework question number 4, homework question number 5, homework question number 6, homework question number 7। 7 homework questions already बच्चों आपके पास में है। अभ्यास सेशन में आपको और भी यहां पर जो है सवाल में सॉल्व करने के लिए देने वाला हूं, ठीक है। तो आपको यहां पर क्या करना है, आपको यहां पर लर्निंग अपने यूट्यूब के ऊपर लेते जानी है और इसलिए यहां पर जो है इस बार आपका शेड्यूल आपको यहां पे ऐसा फील हो रहा होगा कि यूट्यूब के ऊपर काफी, अ, कम सेशंस आपके हो रहे हैं, लेकिन आपको कम पढ़ाया नहीं जा रहा है, आपको यहां पे पूरा पढ़ाया जाएगा, आपके यहां पे और बेहतर तरीके से प्रैक्टिस करवाई जाएगी, लेकिन वो प्रैक्टिस के लिए आपको लिंक जो दिया जा रहा है उसके ऊपर आप आना है और अपनी प्रैक्टिस आगे बढ़ानी है, ठीक है। आज के सेशन में आपको यहां पर domain का जो मेन आइडिया है वो क्लियर हो चुका है, लेकिन jee अगर आपको क्रैक करनी है तो जितने ज्यादा क्वेश्चंस करोगे, जितने अलग-अलग पैटर्न के क्वेश्चंस करोगे, उतना ही ज्यादा आपको फायदा मिलेगा, ठीक है। सो आपकी यहां पर अब अनुपम सर की क्लास स्टार्ट होने वाली है। So let Anupam sir begin his class and आप यहां पर बच्चों live daily dot M E slash JEE, link के ऊपर जाके अपने जो सारे के सारे लेक्चर्स हैं उनको एक्सेस कर सकते हैं। 28 लाख प्लस डेली हिट्स यहां पर आते हैं, बच्चे अपने जो है इस एक लिंक के साथ में jee की पूरी तैयारी यहां पे कंप्लीट कर रहे हैं। तो आप भी यहां पर जो है इस चीज को मिस आउट बिल्कुल ना करें। आप यहां पर बच्चों Unacademy JEE चैनल के टेलीग्राम ग्रुप में अगर नहीं है तो उसके अंदर भी आ जाएं, क्योंकि आप यहां पर काफी सारे जो है, अ, चीजें मिस आउट कर जाएंगे। आपको यहां पर सारी अपडेट्स यहां पे एक ही जगह मिलती रहती हैं। और अगर आप यहां पर आ ही रहे हैं टेलीग्राम के ऊपर, then apart from this you can also join T dot M E slash Sameer chat, ठीक है। तो आप यहां पर पर्सनली यहां पर मेरे साथ में भी कनेक्टेड रह सकते हैं and you will get, uh, lot more information, you will get lot of, uh, discussions happening over there as well. आपके साथ में यहाँ पर कई सारे कंटेंट भी मैंने शेयर किया हुआ है और आगे भी यहाँ पे मैं करते रहूंगा, ठीक है। T dot M E slash Sameer chat and T dot M E slash live J E E दोनों को ही आपने यहाँ पे, uh, जो है ज्वाइन करना है। Uh, आपको यहाँ पर बच्चों अगर अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेके पढ़ना है देन आई गेस आपको यहाँ पर पता होगा, हमने आपके साथ में यहाँ पे यूट्यूब के ऊपर भी शेयर किया था Yalgaar and Yoddha batches, Unacademy JEE की जो यहाँ पे टॉप बैचेस हैं वो यहाँ पे अभी चल रही हैं, आप इनको ज्वाइन डेफिनेटली करो, लॉन्ग टर्म बैचेस हैं, ठीक है। और साथ साथ में आप यहाँ पे प्रैक्टिस के लिए टॉप रैंकर सीरीज को भी रेफर कर सकते हैं। अमेजिंग यहाँ पर कॉम्बिनेशन बैठ जाएगा और आप यहाँ पर जो है अपनी पढ़ाई आगे कंटिन्यू बढ़िया तरीके से कर पाएंगे। वैसे jee का भी यहाँ पर जो है पोस्टपोनमेंट का सिलसिला अभी इस साल भी जारी है। 2022 वाले बच्चों के लिए यहाँ पे फिर से हमें कुछ ना कुछ सोचना पड़ेगा, क्योंकि हमें लगा था कि यहाँ पर अब उनको हमने सफिशिएंट प्रैक्टिस करा दी है, लेकिन क्योंकि अब और पोस्टपोन हो गया है तो और प्रैक्टिस कराने का मौका हमारे पास में है, ठीक है। आप बच्चों लेकिन अगर यहाँ पे योद्धा और यलगार ज्वाइन करना चाहते हैं समीर लाइव के साथ में ज्वाइन कर सकते हैं। मतलब मुझे ही पता चलेगा कि आप सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे Unacademy JEE के ऊपर तो मुझसे पढ़े हैं, लेकिन फर्दर यहाँ पे ट्रांजिशन कर रहे हैं ऑन अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म। वहां पर अच्छी बात क्या होती है कि आपके साथ में पूरा एक बैच का जो एनवायरनमेंट है वो होता है, आपको वहां पे टेस्ट सीरीज मिल जाती है, आपको मटेरियल मिलता है सॉल्व करने के लिए, डाउट सेशंस मिलते हैं, ठीक है, आपको वहां पे फर्दर प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस मिल जाते हैं। तो आपको वहां पे ज्यादा कुछ सोचना नहीं है कि आप यहां पर अब क्या-क्या करोगे, वहां पर पूरा एक गाइडेड तरीके से आपकी यहाँ पे जो है जर्नी कंप्लीट हो जाती है। That is the benefit of joining proper batches. आपको यहाँ पर फर्दर यहाँ पर बच्चों कुछ ना कुछ ऑफर्स मिल रहे हैं, एक्सटेंशंस मिल रहे हैं, इनको आप अच्छे तरीके से इस्तेमाल करें। एंड Unacademy आपके साथ में यहाँ पे जो है स्टोर भी अब जो है ओपन हो रहा है, तो इसके लिए हम भी वहां पर मौजूद होंगे आप सबके साथ में इन जयपुर। तो जयपुर में अगर कोई बच्चे हैं तो वो यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन में फॉर्म मिल रहा होगा, उसकी मदद से आप यहाँ पे रजिस्टर करके आए जरूर, हम वहां पर आपके साथ में मिलना चाहेंगे और कुछ बातें करना चाहेंगे। एंड साथ ही साथ आपके यहाँ पे कॉम्बैट बैचेस के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिल रही होगी एंड अनअकैडमी लाइट के बारे में भी आप सभी बच्चों को I guess पता होगा, ठीक है। And that is it from my side. आपके यहाँ पे केमिस्ट्री की क्लास बिगिन हो चुकी होगी, तो आप सारे बच्चे वहां पे ट्रांजिशन कर सकते हैं। एंड एक बात तो तय है बच्चों, आप हैं तभी हम हैं, तो आप यहाँ पे हम सभी एजुकेटर्स को एनकरेज करने के लिए लाइव चैट में तो मौजूद रहा ही करिए, उसके साथ साथ यहाँ पर सेशंस को लाइक करके शेयर भी करो ताकि आपकी Unacademy JEE टीम का भी यहाँ पर जो है मोटिवेशन बना रहे आप सभी के साथ में यहाँ पे रोज आने के लिए और आपके साथ में यहाँ पे quality and free content share करने के लिए, ठीक है। And that is it from my side. Take care बच्चों, बाय बाय।